एक बेहत एहम खबर चीन से है चीन में क्या अब शी जिन पिंग की मुखालफत का मतलब सजाए मौत है या फिर क्या शी जिन पिंग अब भरष्टा चार को और जादा बरदाश नहीं करेंगे क्या चीन में अब भरष्टा चार के लिए सजाए मौत है ये एहम सवाल इसलिए भी खड़े हो रहे हैं क्योंकि पिछले दिनों ऐसा ही देखने को मिला है क्योंकि एक पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाए मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला चीन का अलत ने सुनाया है लेकिन सजाए मौत से पहले तोशी पाए गए पूर्व मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाए मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घरश्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि भरश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब भरश्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हाला कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भिस्तार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग होद्दा है और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टा चार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टा चार के ऐसे ही मामले की कोड में सुनवाई ही और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है उपमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियों करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा कोर्ट में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंतरी को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्ख दो दिन पहले भी दो सीनियर ओफिसर्स के खलाफ कोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भरष्टा जार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना का भी आरोप है यानि आरोग ये भी है कि ये से जिन्पिंग के लिए बिए और क्या इसी लिए ओर्ट में इस तरहे की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि पूर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट पूर्व मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे हैं कि क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होगी उन्हें इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भरेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार पर अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरे वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि कुरोना को भेलाने का आरोप लगा लेकिन इसी COVID-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंद्री को भ्रष्टा चार के मामले में कोट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए मौत यानि भ्रष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाए मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पूर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पूर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वुत्तर चीन के जिलिन प्रांच से जुला बताया जा रहा है और यहीं मौझूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधिकार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके छिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहा है अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंक की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस को बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती तेशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसी लिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का धरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोड के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और्व मंतरी को कोड ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोड ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना कि जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्यायपालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शेजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं थी इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विषय बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोर्ट ने सुनाई है हाला कि ये सख्त रुख शी जिंपिंग का था क्योंकि शी जिंपिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन्पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौजूद है वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा के वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पूरी कारणी आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरू मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पत पर काभीज हैं इसका वो दुरूपयों कर रहे हैं हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे टाकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें क किसी को सजा मौट सुना दी जाए। रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुना जाए लेकिन चीन के कानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मन्तरी को जो सजा सुनाई गई है मंतری सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलती मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंतری को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस् गुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तर ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन्पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घद्दारी करेगा उ बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले उनको रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों म शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उन की विवस्ता ही खोकली होती जा रही है और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चायर को लेकरके और हैं जो ताजा कोड का फैशला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन्पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबख लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिंपिंग लगातार इसे अब तटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौचूद हैं क्या नयपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पद का दुरूपयों कर रहा है जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पद का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है। क्या वहाँ लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है। वह तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है। उसकी लिए उन्हें तयार किया जा रहा है। शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं। लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं, जो उनके इर्दगिर मवजूद हैं, मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं। और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभ्यान को तीजी से आगे बढ़ाया है। और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है, दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है, कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है, क्या भ्रष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुँचाया जा सकता है। लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरूप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना जिन पिंग की अगर कोई मुखालफ़त करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिश्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोड में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वोत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपियोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाए मौत सुना दी गई है। अलाकि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीओं की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची या जिन्पिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन्पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुँचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन्पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना च यानि जो शी जिन्पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया मानें कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें जिन पर उनका बस चलता है क्यूंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया पर भी चुकी है लगातार शी जिन्पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घदारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन्पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों क की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरू मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनस में थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा देखते थे ऐसे में पुरू तरचीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुरू कर दिया जाए सुन पूरू मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ् बर्जी के खलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है और शी जिन पिंग के पुरू मंत्री पर इसी तरह से सजा का एलान ये बताने की कोशिश है कि शी जिन पिंग अपने विरोधियों को कत्ताई परदाश्ट नहीं करते और जो पूर से सजा सुनाई गई उसमें सजा मौत सुनाई गई है इस मंत्री को लेकिन चीन के गानून के मताबिक सिर्फ सज आए मौत ही नहीं बलकि उससे पहले इन्हें दो साल की सरश्रम कारावास की सजा भी भुगतनी पड़ेगी यानि दो साल पहले मशक्कत करना है और दो साल तक अपने आने वाली उस मौत का इंतजार करना है जो शी जिन पिंग के जरिए कोट ने तै कर दिया है शी जिन पिं उनकी मर्जी के खिलाव कोई अधिकारी गया तो फिर उनकी सजा इसी तरह मौत ही होगी और अब कई तरह के सवाल शी जिन पिंग के उठाए गए इस खदम और चीन की अदालत के सुनाए गए इस फैसले से अब साबित हो रहे हैं कि क्या अब सिर्फ शी जिन पिंग जो चा को भुगतना पड़ेगा क्योंकि अब ये ताजा मामला एक मिसाल के तौर पर पुरे चीन में देखा जा रहा है और अब पुरी दुनिया में इस खास मसले की चर्चा लगातार हो रही है क्या चीन में अब रश्टा चार के लिए सजाय मौत है ये एहम सवाई इसलिए बिखड़े हो रहे हैं क्योंकि पिछले दिनों ऐसा ही देखने को मिला है क्योंकि एक पुर्व मंत्री को रिश्टा लेने और रश्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि भरष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब भरष्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भरष्टार बाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग होता है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखाल्फत करे या फिर भरष्टा चार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टा चार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुए और एक पावर्फुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है उपमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुपियोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा कोर्ट में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस से लिक दो दिन पहले भी दो सीनियर कोफिसर्स के खलाफ कोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदगा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि श्री जिन पिंग के ये विरो में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल कि क्या आभी डिन्पिंग इसी तरह से ब्रश्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आ सुना दिवहिए नाम उसका मंत्री का सुन-विर जून है जिने रिश्वतfon लेने का दोशी पाया गया है अपने बद्गज दुरूख करने दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे, लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरे, वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे, जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है, और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है, लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है, कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भ्रष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया, तो सुना दी उन्हें सजाए मौत, यानि भ्रष्टा चार की सजा जेल ही नहीं, और सिर्फ आर्थिक डंड ही नहीं, बलकि चीन में सजाए मौत है, और उसका ये ताजा उधारन चीन से सामने आया है, बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्र चीन के जिलिन प्रांक से जुला बताया जा रहा है और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी नीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुँचा गया क्या अब जीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी ही सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौखलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीटी को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीटी दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों न उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी दुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी खरेवा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का धरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शेजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शेजिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शेजिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पि इनकी छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा कि वनजाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है अला कि उसके लिए बकायत पूरी कारवाश आगया बढ़ाई जाती है शी जिन पिंग के ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया खोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने पाया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर ऑफिसर्स पर इसी तहे के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूइँआन अगर इसे हम डालर में देखें तो 991 मिलियन डालर की रिश्वत ले रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू हुई लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बहुत सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मि सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के कानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौद से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें, सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्ता में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही थाबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोब रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोब इन पर लगा आरोब तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक सुनको ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पोलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगर मौत की सजा तक पहुचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गये तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में य जोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिनपे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्थर पर खड हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिनपिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिनपिंग घिरे हुए ह और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्था ही खोखली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन्पिंग अब ब ब्रष्टा चार को ले करके और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया किदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौद ब्रष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है आने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पूरी दुनिया भर में चर्चा का विशाय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टोलने की कोशि कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पूरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नए पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं जो पदगा दुरूपयों कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिन पिं कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुपसान तो न जलाशा जा रहा है, उन को पार की नजर से देखा जा रहा है, क्या अपना ये काम इमान्दारी से कर भी रहे हैं, क्या नहीं, क्युकि pedals Chi Jinping की जो बड़ी सेना है, वो तो बहारी शत्रुों से लड़ सकती है, उसकी लिए उन्हें तयार किया जा रहा है, शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस त रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है कि अब रश्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आय दोशी पाया गया तो एक सकत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोड में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वोत्तर शेहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पुर्वो मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाए जाने पर अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाए जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम य या चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी ब्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखाल्फत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपए की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लग वज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा देखते थे ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्व कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ् वर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने वानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुँचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है और शी जिन्पिंग के पुर्व मंत्री पर इसी तरह से सजा का एलान ये बताने की कोशिश है कि शी जिन्पिंग अपने विरोधियों को कत्ताई परदाश्ट नहीं करते और शी जिन्पिंग के पुर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रश्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पुर्व मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब घ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो घ्रिस्तारवाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द घिर्द कोई उनके मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्भ मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमधीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्ख दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाफ कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदगा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है किसे जिन पिंग के ये विरोधियों के और क्या इसी लिए पोड में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है किसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़कि पूर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पूर्व मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस्तुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बाद ये है कि शी जिन पिंग अब भरिष्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा लेकिन इसी COVID-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुम्याँ खर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओर्ट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकी चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पूर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पूर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वुत्तर चीन के जिलिन प्रांक से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्त का नहीं है भलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस पी गई है और इस से पहले भी कुछ ऐसी ही सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का धरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पू विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का गलत इस्तेमाल तो نہیں कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ को और वो मंतरी को कोट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शेजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिल कि दरसल शेजिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आसपास उनके इर्दगिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शेज जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंत्री वहां रष्टाचार के दोशी पाए गया तो इस पूर्व मंत्री का मसला कोड़ चला गया यानि यह सखती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उन की आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है हाला कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आख पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा के वंजाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन पि पर इसी तहे के संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दूरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरूपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दूरूपयोग क कि रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरूप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज है इसका वो दूरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमित्ताएं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरूप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर फेर का आरूप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दूरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हिट में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आ या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं, उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं, या शी जिन्पिंग का रुख बेहद सख्त है, क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है, कि ब्रश्टाचार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए, पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है, मंत्री सुन लिजन को जो सजा सुनाई गई है, उसमें सिर्फ आसी की सजा, मौत की सजा ही नहीं, बलकि मौत की सजा मिलने से पहले, दो साल का सरश्रम कारावास, यानि मौत से पहले भी, दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटन होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ व इसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौ प्रान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरीन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी personal property थी उसे भी निलाम करने का आदेश दे दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कि शी ज चिन्पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश् सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिनपे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे इस तर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिनपिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिनपिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था ये पूरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके एर्दगिर्द उनके अपने ये उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसम सخت रुख अक्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री कर रहे हैं यह खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नए पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पदका दुरूपयों कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हे डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड जोवों को तलाशा जा रहा है, उनको पार की नजर से देखा जा रहा है। क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं, क्या नहीं। क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है, वो तो बहरी शत्रूँओं से लड़ सकती है। उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभ्यान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भरष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब और उप मंत्र सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सफ कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है जिनपिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिष्वत लेने का दोशी पाया जाने पर अपने पद का दुरूपियों करने का दोशी पाया जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने गलत इस्तेमाल किया वो काम ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्त नहीं था अला कि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन पिंग किया चभी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास भरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साज़िश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोग तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरॉधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमस्कम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकि जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा दे तब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरू मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई ब कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुरू मंत्री उमर इनकी तिरपन साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन कि मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंत पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मरजी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवी वेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने पानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुँचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम बरदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबब मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब घ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो विस्तारवाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग होदा है और इसे लेकर वो लगातार गिर्टे चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहार करने का आरोप लगा आपराधि गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाफ कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेस्टा अचार करने और पदगा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्ट्पती श्री चिन पिंग के विरोधियों के एक समूगा नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोग ये भी है कि ये से जिन्पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए ओड में इस तरह की कानूनी कारवाई चला तर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है किसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बाद ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें और उसके पर उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया खर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाए मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद इंटरमेडियेट बिपल्स कोट आफ चांग चुन ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी नीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन्पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब जीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन्पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ कोट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है पल की एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जारा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहर कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से चिड़ा हुआ है। के अभी पद पर मौझूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं है थी इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोर्ट ने सुनाई है हाला कि ये सख्त रुख शी जिनपिंग का था क्योंकि शी जिनपिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आख मोंद कर शी जिन्पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह र रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आला कि उसके लिए बतायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आय पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर ऑफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लमबी सुन बाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयां अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रहे हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉप ट्रेडिंग में हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फाइदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहत सखत है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि रष्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें, सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्ता में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस कि उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट ऑफ चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन् के तमाम हधिया जितनेभी अधिकार है उनसे वनचित कर दिया जाये यानि जितने भी राजनेतिक उने राइट्स थे अब वो पुरी तरह से उन्हें वनचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्टी थी उसे भी नेलाम करने का आदेश दी गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उ बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चड़ा और और्व मंत्री सुन ले शी जिन्पिंग पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरुना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन्पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन्पिंग घिरे हुए हैं और अब वोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्था ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सخت रुख अक्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाय मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले औ अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशाय बढ़ा हुआ है शी जिन्पिंग लगातार इसे अप टोलने की कोशिश कर रहे हैं जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मोजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभ्यान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिनपिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिनपिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सख्त कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साजश रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरुप्यो करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था आना कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया चबी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास परदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी ब्लैन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अं आसपास के लोग तो जरूर मानें जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहत आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर यह आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रह 30 रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब 7 अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप स इसे फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनेसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना ज़रा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का रश्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फायदे के लिए काम पिया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग último परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्व को चीन की एक अधालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन्पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुंचा दिया जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम भरदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरों से हटकर भी यहाँ फैसला देखने को मिला यह फैसला नहीं चीन्पिंग ने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि रिश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए शी जिन पिंग अब भरष्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिन पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो विस्तार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करें या फिर भरष्टा चार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानकी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टा चार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अन्जाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाव फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समुझा नेतित्व करने का भी आरोप है यानि आरोप यह है कि श्री जिन पिंग के लिए और क्या इसी लिए ओट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलाकर सजाय मौत तक पहुचाया गया था यह भी कई एहम सा है लेकिन सवाली कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस उप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी उन्हें इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहे हैं तरसल बताया ये भी जा रहा है क कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने क का आरोप लगा इसी COVID-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और कीच रहा है कि चीन में एक पूर्व मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओड में दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक तंड ही नहीं बलकि चीन में सजाए मौत है और उसका ये ताजा उधारण चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब जीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिन की सक्ती और सक्ती के साथ ओट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शखस का नहीं है पल की एक पूर्व मंत्री का है यानि अगर पूर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है। अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन के तरह चट कर रहे हूं। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। कि अभी पद पर मौझूद हैं। वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे है। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्स को नहीं बलक उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिनपिंग की शवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौजूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक और सुबह की वनजाई शी जिनपिंग को दिखाई दे रही है तो फि उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है अला कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाण आगया बढ़ाई जाती है शी जिनपिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चल इने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दूरूपियों करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिल पर कादीज हैं जिसका वो दूरूपियों कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेरफेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि की अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपियों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का र वोग में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जा लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बल पूरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिन किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही थाबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिन्ग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्परखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वन्चित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वन्चित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और और्व मंत्री सुन ले जुन को प्रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द, उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्था ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए है भरष्टा चार को ले करके और यह जो ताजा कोड का फैसला है यह इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मं सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें यह एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टोलने की कोशिश कर रहे हैं यह खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौ में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिन प बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा उने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है, उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं, क्योंकि शी जिनपिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रुओं से लड़ सकती है, उसके लिए उन्हें तैयार किया जा और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है। और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है। दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है। कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है। क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है। लेकिन शी जिन्पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने। और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरुमंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरुमं पुरुमंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोल्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पुर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिष्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्योग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे। आरोप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था। कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं हैं। और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिनपिंग उनने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था। लेकिन शी जिनपिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है। यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें, जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते य जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोश चीश हुई है क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनसमें थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरोतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद इंटरमेडिय जाए सुन पूर्व मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शुरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर ल इंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंट पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब रश्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रह तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवी वेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाब भी थे और इसी लिए भी सी जिन पिंग ने वानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला देखने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सख सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए शी जिनपिंग अब घ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है किस तरह से वो घ्रिस्तारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोड में सुनवाई हूई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले अर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोड ने सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुपयोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाए मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाए मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खिलाफ फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भ्रश्टा अचार करने और पदगा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती शी जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना का भी आरोप है यानि आरोग ये भी है किये से जिन्पिंग के लिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरहे की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाली कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से ब्रश्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साब ने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट कुरू मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उसुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया ग कि उन्हें इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन पिंग अब भरेष्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लग करते रहे खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत्त के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अ मामले में ओड ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भ्रष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक तंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था प्रवुत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा है और यहीं Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा स लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन्पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन्पिन की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसे बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम दाम दंड नेत से उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है। उसे घुन के तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। किसी तरिखे से कोई धुखा तो नहीं दे रहे है। गलत इस्तेमादों तो नहीं कर रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उटा रहे है। और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और्व मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजा मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसके जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसके जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सखती थी शी जिनपिं में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और कि ये सख्त रुख शी जिनपिंग का था क्योंकि शी जिनपिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे ब हिकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शफ व सुभा की ध्वन जाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बतायत पूरी कारणा आगया ब कुछ senior officers पर इसी तरह के संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरूपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दूरू million dollar की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरूप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दूरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमेताएं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दूरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरूप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरूप इन पर लगने लगे थे उसके ब मौका देना चाहते हैं या शे जिन्फिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि बरश्टा चार के आरूप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरूप में किसी को आंसी पर लटकाने की सजा स सुनाई गई है मंतरी सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरू मंतरी को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पतफर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट ऑफ चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार ह यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें रैट्स थे अब वो पोलिटिकल रैट्से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने अंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें। कर रहे हैं जो भरष्टा चार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है। जना कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिनपिंग के आदेश के बाद उठाया गया है। ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके। सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बाद का भी है। कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है। जिन लोगों को उनीं बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसी लिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्ह पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक स तुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को जाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी स सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिष्वत लेने का दोशी पाया जाने पर अपने पद का दुरूपियों करने का दोशी पाया जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइन्टीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरोप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्ट नहीं था आला कि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन पिंग किया छवी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नह हैं और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया, कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था, लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाह करते हैं, वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने, जिन पर उनका बश चलता है, क्यूंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं, उनके इरादे कुछ और भी हैं, और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है, लगात की और से जो उनके साथ हैं, जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है, लेकिन जब खबर ये आती है, कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं, तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं, शी जिन पिंग, और यही बताने की कोशिश हुई ह क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था, अगर भारती रूपियों के हिसाब से रेखें, तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था, अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे, आरोपों के तहत ये भ अपना फाइदा रेखते थे, ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं, उससे वंचित कर दिया जाए, इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है, इसे कुर्ग कर दिया जाए, सुन पु लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है, वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है, शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत स हटा देते हैं, लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो, शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्त नही करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इसी थस्डे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैविवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है, हाला कि आरोप ये भी लग रहा है, कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे, और इसलिए भी शी जिन पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए, इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया, आरोप ये भी लग रहे हैं, कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं, जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं, यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो, सिर्फ वही का उनकी इर्दगिर्द मवजूद लोग किया करते हैं, लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है, कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं, वैसा करते अगर कोई पाया गया, या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी, तो फिर उस चार के आरोपों में दोशी पाये जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है, लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला, यह फैसला एक चीन पिंग कालत ने सुनाया है, लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाये गए पुरों मंत्री क वो दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है, यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत, और यह सब हुआ है, रिश्वत लेने और घरष्टा चार का दोशी पाये जाने पर, और यह सखत सजा कोट ने इसी लिए भी सुनाई है, ताकि रिश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे, उसे एक सबक मिल सके, और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए, शी जिनपिंग अब रिश्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं, अना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है, किस तरह से वो भिश्टार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं, ये एक अलग मुद्दा है, और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं, लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे, या फिर भ्र श्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई ही, और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है, और ये फरमान कोर्ट ने सुनाया है, उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा, पद का दुरुपियों करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे, रिश्वत ले रहे थे, और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे, और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा, कोर्ट में सुनवाई के बाद, आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है, लेकिन ये पहला मामला नहीं है, जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है, उससे एक दो दिन पहले भी, दो सीनियर कॉफिसंस के खिलाफ फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था, रह्ष्टा चार करने और बद समों का नेतित्व करना का भी आरोफ है, यानि आरोफ ये भी है कि ये से जिन पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था, ये भी कई एहम सा है, लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और फुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं, क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है, इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ, बलकि पूर्व मंतरी के साथ हुआ, यानि एक हैवी वेट पूर्व मंतरी को सजाय मौत चीन म सुना दी गई है, नाम उसको मंतरी का सुन लेजून है, जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है, अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया है, लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है, क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुं पताया ये भी जा रहा है, कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे, लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरे, वहां कई बड़े वरिश्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे, पत्त के दुरूप का आरोप लगा है, और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है, लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया भर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है, कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया, त पत्त की चीन में सजाय मौत है, और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है, बताया ये भी जा रहा है, कि दरसल इस पुर्म मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था, आरोप तो इस पुर्म मंत्री पर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा है, और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा, कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए, यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे, ऐसे तमाम अधिकार उनके छिन लि ये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है, लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं, कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना, यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया, क्या अब चीन में रष्टाचार करने वालों का अंजाम यही क्योंकि शी जिन पिन की सखती और सखती के साथ ओर्ड में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं, क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया, वो किसी आम शखस का नहीं है, बलकि एक पुर्व मंत्री का है, यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाता है, तो उसे सजाय मौदिस गई है, और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है, दरसे बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे हैं, उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौखलाए हुए हैं, उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं, क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही हैं, क्या वो विस्तारबा वर्चस्व बनाना चाहते हैं, जो उनसे लगे हुए हैं, और इसी के तहर कई ऐसे उनके सीमावरती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है, लेकिन जब पुरी दुनिया में उनकी इस छवी को लेकर, उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई, तो उ उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जांकने की कोशिश की, यानि वो अपनी घृवा में भी जांक कर ये देखना चाहते हैं, कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह है, उनके दे आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का, तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं, पूरे सिस्टम का है, कि सिक्योर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद ह वो किसी طریقے से कोई धूखा तो नहीं दे रहे च्या हो कहीं अपने पद का घलत इस्तिमाल तो नहीं कर रहे हैं, क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियो करते हुए, शी जिन्पिंक की नीकियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं, और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और्व मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसके जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसके जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले स उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उप्मुक मंतरी वहां रश्टा चार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशय बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है अना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शफ व सुभा के ध्वन जाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाय मौत तक पहुँच है आना कि उसके लिए बकायत पूरी कारणा आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दूरूपयोग कर रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दूरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमेत्ताएं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को ब आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजिन को जो सज सुनाई गई उसमें सिर्फ आंसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारवाज यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंतरी को काटना होगा और यह सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिजुन आरो रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्ता चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक पुत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वन्चित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वन्चित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाह उसे जरासी भी घद्दारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गया तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पूर्व मंत्री सुन लेजुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनके जवी को लेकर के कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं। COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी। ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन पिंग घिरे हुए हैं। चाते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो। और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सخت रुख अक्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गय या कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खि पार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खं पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम ची हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के ख पर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमांदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्यूंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सिना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगिर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को जा सकती है कि अब रष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब और उप मंत्री सुन जिन को रिश्वत लेने के आरोप में कोर्ट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम य या चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक साजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखाल करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इराद को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घदारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था अगर भारती पई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बि कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वन्चित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुरु मंत्री उमर इनकी तिरपन साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट हुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन प को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है। से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला। यह फैसला यही चीन्पिंग भलत ने सुनाया है। लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाये गए पुरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है। यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत। और ये सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टाचार का दोशी पाये जाने पर। और ये सखत सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है। ताकि भरष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए। शी जिनपिंग अब भरष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं। बानगी चीन से सामने आई है। पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है। और ये फरमान कोट में सुनाया है। उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा। आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपयों करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे। रिश्वत ले रहे थे। और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे। और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा। कोर्ट में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है। लेकिन ये पहला मामला नहीं है। जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे लिक दो दिन पहले भी दो सीनियर ओंफिसंस के खलाफ पोर्ट में ऐसा ही फैसला सुनाया था। रश्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी। आरोपी पर राष्टपती श्री जिन्पिंग के विरोधियों के एक समुं का नेतित्व करना का भी आरोप है। यानि आरोप यह है किसे जिन्पिंग के लिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुंचाया गया था। लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और उतका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं। क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ। बसकी ये पुर्वं मंत्री के साथ हुआ। यानि एक हैवेवेड पुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गयी है। नाम मुस्टुम मंत्री का सुन लिजून है। जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंटा गया है लेकिन खासवार ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्र लगातार कई अधिकारियों पर लगे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें, वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें, खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा, लेकिन इसी COVID-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत्त के दुरूप का आरोप लगा है, और उसके उन पर इसी तहे से कोड की कारवाई चली है, लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया भर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है, कि चीन में एक पूर् मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओडने दोशी पाया, तो सुना दी उन्हें सजाय मौत, यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं, और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं, बलकि चीन में सजाय मौत है, और उसका ये ताजा उधारन चीन से सामने आया है, पताया ये भी जा रहा है, कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था, आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था, पुर्वुत्तर चीन के जिलिन प्रांच से जुल बताया जा रहा और यहीं मौझूद Intermediate People's Court of चांचुन ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन्पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में रश्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन्पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ कोट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे है क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृवा में भी जांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के लिए जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का ह कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और इसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शक्स को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन मे अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गया तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफ इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि पूर मंतरी को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है अना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मूंद कर शी जिन पिंग की नी कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शफ व सुभा के ध्वन जाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच र पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर ऑफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार इन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूइन और इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था, हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे, कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं, इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं, और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही हैं, और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रह हैं, स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था, यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे, और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे, टाकि इनका फायदा हो सके, ऐसे आरोप लगे थे, 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे, उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही, लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था, कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं, उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं, या शी कि आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए, लेकिन चीन के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया, जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है, मंत्री सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई, उसमें सिर्फ आसी की सजा, मौत की सजा ह यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वक लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चर रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वुत्तर में जिरिन प्रांथ में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में च जो भी उनसे जरासी भी घद्दारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सक करता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन लेजुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इ इस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को लेकर के कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमे वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और ये जो ता हर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हु में चर्चा का विशाय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुलिस सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद है क्या नयपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पदगा दुरूपयों कर रहे हैं जो भरष्टा चार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पदगा खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिनपिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तिया रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पद कि शिर्टर में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक-एक कर बोने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्यूंकि शी जि कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगिर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभ्यान को तीजी से आगे बढ़ाया है औ जब रष्टाचार करने पर आदमी को मौत की अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब और उप मंत्री सुन लेजुन को रिश् पाया गया तो एक सकत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफ़त करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत में ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्ट लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मयान अपने पद का उन्हों ने खलत इस्तिमाल किया और कई अधिकारीयों की इन्हों ने खलतियों को छुपाया अपने सवार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्हों ने ली आभरोव इन पर ये भी लगा कि इन्हों ने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो का ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्ट नहीं था अला कि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन पिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आसपास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहु अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ ची जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये जाती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनेसमेंट थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद इंटरमेडियेट पीपल्स कोर्ट आफ चांक्यून ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भ यही नीजी संपत्ति है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है यह एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे यह जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए यह अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिरवात में यही मानकर इसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती प्रष्ट ने एक बड़े हैवीवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आ यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरो के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पिछले दिनों ऐसा ही देखने को मिला है क्योंकि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रश्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाए गए पूर्व मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि भरष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिन्पिंग अब भरष्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भिस्तारवाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं यह एक अलग मुद्दा है और इसे लेकर वो लगाता पहुंचाया जाएगा यह एक और उसकी बानकी चीन से सामने आई है बताया यह गया कि एक प्रश्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और यह फर्मान कोर्ट में सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रि पूर्ट में सुनवाई के बार आखिरकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खिलाफ पूर्ट में ऐसा ही फैसला सुनाया था पति श्री जिन्पिंग के विरोधियों के एक समू का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप यह है कि श्री जिन्पिंग के यह और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलाकर सजाय मौत तक पहुंचाया गया था यह भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से व्रश्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बशलकि पूर्व मंतरी के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पूर्व मंतरी को सजाए मौथ चीन में सुना दी गई है नाम उसको मंतरी का सुन लेजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने बद का दुरूपयों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम के तक पहुंचा गया थे लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भरिष्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें और उसके बड़ उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्व मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओड़ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोग तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्व उत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मौजूद Intermediate People's Court of Charm-Chun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी नीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब जीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शखस का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौखलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर यह कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्व पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा के ध्वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के ओर से ऐसी कु जिन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीकें से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताएं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेरफेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हिट में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू हुई लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस् गुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में फिवस्था राइट पा एजनिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जा है यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइटस थे अब वो पूलिटिकल राइटस से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है। जो उनकी अपनी personal property थी उसे भी निलाम करने का आदेश दे दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लो तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशवत लेते पाए गये तो उसका अनجाम स्ख़ से सख़़िया हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केस चला कि दरसल शी जिन्पिंग पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन्पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन्पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें। कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बा का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुखस उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिनपिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिनपिंग समय समय पर उन्हें उ शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तेजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकत है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना शी जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिश्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वोत्तर शहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पुर्वो मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरुपयोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी कई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने खलत एस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को चुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम य या चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मु उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों क अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनेसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुर्वत तरचीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं उससे वन्चित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्व कर दिया जाए सुन पुर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना ज़रा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का आप वर रख्ष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ को इपने फायदे के लिए काम किया जा रहा हो कि शी जिन्पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुंचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाये जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाये गए पूर्व मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ से जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाय जाने पर और यह सखत सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो फ्रष्टारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग मुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करें या फिर भरष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भरस्टा अचार करने और पदधा दुरूपियो करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राश्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूँ का नेतित्व करने का भी आरोप है यानि आरोफ ये भी है तिये से जिन्पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से ब्रश्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट कुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस उप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सखत रुख दिखा रहे हैं दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगा इसी कोविट-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खी बेटा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का अधियारोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था अबला दरसल पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा है और यहीं मौजूद Intermediate People's Court of Chanchun ने ये भी कहा कि सुन को और के राजनेतिक अधियार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौध डिस गई है और इस से पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावरती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस छवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश क यानि वो अपनी घृवा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगरत बैठे देश के फीतर ही सफाई अभ्यान चलाने का तरसल ये सफाई अभ्यान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्योर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं और इसे तमाम सवाल अब इस कोट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसके जिम्मेदारी थ कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिं की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नह ही है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रश्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि यह सखती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोर्ट ने सुनाई है हाना कि ये सखत रुख शी जिनपिंग का था क्योंकि शी जिनपिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिनपिंग की चवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा की ध्वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पत का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चल अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पत पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमेताएं भी इनके कारिका पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेरवेर का आरोप इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरूपक ऒए लेकिन इसमें सबसे एहम रोल की सजा सुनाई जा लेकिन चीम के कानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौद से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें, सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्ता में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही थाबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोब रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोब इन पर लगा आरोब तो यहां तक लगा था कि इनोंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरीन प्रांथ में मौझूद Intermediate People Court of चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वन्चित कर दिया जा है यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पोलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वन्चित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी personal property थी उसे भी निलाम करने का आदेश दे दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और उर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे इस तर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरुना को पुरी दुनिया में एलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी छवी सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोखला तो नहीं कर रहे दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्था ही खोखली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सख्त रुख अख्तियार किये हुए है भरष्टा चार को ले करके और यह जो ताजा कोड का फैसला है यह इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अ रुपियों कर रहे हैं जो भरष्टा चार में लिप्त हैं क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मोजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा खदम माना जा रहा है आला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्ह के सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अवियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक एक कर होने कोन है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रह हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी चाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरूप में कोट में एक बड़ी सुनवाई मे और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पूरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आलकि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौक्रियां बेची यानि वो काम करते रहे जो शी जिन्पिंग को बरदाश्ट नहीं था अला कि शी जिन्पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन्पिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आसपास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहु अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ ची जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये जाती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनेसमेंट थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद इंटरमेडियेट पीपल्स कोर्ट आफ चांक्यून ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भ यही नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री उम्र इनकी 53 साल की है यह एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे यह जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए यह अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शपोस्चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब रष्टाचार किया जा रहा हो शी ज अदालत ने एक बड़े हैवीवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुंचा दिया आर जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम भरदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है। मौत से पहले दोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है। ब्रश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए। शी जिन पिंग अब ब्रश्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं। कि दुन्या भर में शी जिन पिंग की खुद की चवी क्या है। किस तरह से वो ब्रश्टार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं। ये एक अलग होद्दा है। और इसे लेकर वो लगातार घरते चले जा रहे हैं। लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करें। या फिर भरश्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुचाया जाएगा। ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है। पताया ये गया कि एक रश्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है। और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है, उपमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा, आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा, और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था, आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे, रिश्वत ले रहे थे, और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे, और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा, कोर मंत्री को सजा मौत सुनाई गई, उससे दो दिन पहले भी दो सीनियर कोंफिसंस के सलाव फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था, भेस्टा अचार करने और पदखा दुरुपियों करने के मामले में उन्हें कड़ी सजा सुनाई गई थी, आरोपी पर राष्टपती श्री जैंपिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है, यानि आरोप ये ही है, किसे जैपिंग के ये बिरोधियों और क्या इसी जी लिए पोर्ट में इस तरह की खानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुशाया गया था, ये भी कई एहम सा है, लेक हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है किसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़कि पुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेग पुर्व मंत्री को सजाए मौथ चीन में सुना दी गई है नाम उसको मंत्री का सुन लेजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंटा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहे हैं दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगाता कई अधिकारियों पर लगे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को अर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्म मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर् पुत्तर चीन के जिलिन प्रांग से जुला बताया जा रहा है और यहीं मौझूद इंटरमेडियेट विपल्स गोट ऑफ चांग चुन ने ये भी कहा कि सुन को और के राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े ह हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में रष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सखती और सखती के साथ ओर्ट में उठाए गए कदम पुरू मंत्री का है यानि अगर पुरू मंत्री भी भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर ज प्रष्टाचार रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से ना उठाना पड़े, वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं, जो उनसे लगे हुए हैं, और इसी के तहर कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है, लेकिन जब पुरी दुनिया में उनकी इस छवी को लेकर, उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई, तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की, यानि वो अपनी घरिवा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं, कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के लिए जो को कदम उठा रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं, और इसलिए श्री जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से आंत्रिक सुरप्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का, धर असलिए सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं, पुरे सिस्टम का है, कि सिक्योर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे, क्या वो कहीं अपने पद का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं, क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं, और ऐसे तमाम सवाल अ एक ऐसे शक्स को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिस जिम्मेदारी की सिस्टम और जादा सटीक हो जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा न्याय पालिका पर हो, नुगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो, जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है, लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए, जिससे ये देखने और सुनने मिला, कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है, लेकिन उनके आस पास, उनके इर्द गिर्द, उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं, जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं, या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं, जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है, एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गया, तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया, यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की, शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उ ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं, जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो, और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है, और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्च विषय का विषय बन गया है, क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं, बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है, हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था, क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं, कि उनके आसपास, उनके इर्दगिर्द, जो कोई भी हो, उनका विष्वास पात्र हो, यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे, और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए, उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे, चाहे दुनिया भर में शी जिन पिंग की छवी जो भी हो, चाहे दुन जाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है, तो फिर उसका अंजाम सजाय मौत तक पहुँच रहा है, आला कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है, शी जिन पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया, कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया, और जो ताजा मामला सामने आया, पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे, कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है, ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रि दोशी पाया गया, और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान, अगर इसे हम डॉलर में देखें, तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था, हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे, कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं, इसका वो दुरूपयों कर रहे हैं, और कहतरे की अनिमित्ताएं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही हैं, और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं, स्ट्रॉग ट्रेडिंग में हेर फेर का आरोप ही इन पर लगा था, यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का लगे थे, उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही, लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था, कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं, उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं, या शी जिनपिंग का रुख बहत सख्त है, क्योंकि बहुत क आउक में किसी को आशी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए, लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया, जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है, मंत्री सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई, उसमें सिर्फ आशी की सजा, मौत की सजा ही पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिन किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिन से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजा इब मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरीन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ-साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी थी उसे भी नेलाम करने का आदेश दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द, उनके अपने ही उनकी उस एमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोखली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सخت रुख अक्तियार किये हुए है ब्रष्टा चार को ले करके और यह जो ताजा कोड का फैसला है यह इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत ब्रष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ, उनकी नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नयपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं जो पदका दुरूपियों कर रहे हैं जो भरष्टा चार में लिप्त हैं क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पदका खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा खदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसी लिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहब अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं हैं कि उनका उठाया गया ये कदम आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आलकि पूरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने खलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीयों की इन्होंने खलतीयों को छुपाया, अपने स्वार्थ के लिए, उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली, आरूप इन पर ये भी लगा, कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची, यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्ट नहीं था अला कि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन पिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अप की प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंत्री को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाय मौत तक आरोप तो रिश् लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी है और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहत ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी ही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थ कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनेसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरोतर चीन के जिलिन प्रांत में ही म पत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्डे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैविवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आलाकि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मवजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है कि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो विस्तारबाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करे या फिर फ्रष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोड में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोड में सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियोग करतिवे शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खिलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भ्रेष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंपिंग के विरोधियों के एक समूँ का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है किसे जिन पिंपिंग के लिए और क्या इसी लिए पोड में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाली कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट कुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उसुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया अपने पद का दुरूपियों करने का दोशी पाया गया गया है लेकिन सवाल यह भी खड़े होने लगे क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होगी उन्हें इस अंजाम तक पहुँचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को पेरे वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि कोरोना को भैलाने का आरोप लगा लेकिन इसी COVID-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी गुमिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक तंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधिकार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक तक तौँचा गया क्या अब जीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकी एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए हैं उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चत सो बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिग्रत बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरह सलिए सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाय मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्स को नहीं बलक उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिनपिंग की शवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौजूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक और सुबह की धवनजाई शी जिनपिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाय मौत तक पहुंच रहा है अला कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिनपिंग की और से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पत का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी 30 मिलियन यूयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पत पर कादीज हैं इसका वो दूरूपयोग कर रहे हैं और कह तरह कि अनिमेत्ता रहते हुए ये पद का दूरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का र वोग में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जा लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बल पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिन किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिन से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजा इब मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्परखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वन्चित कर दिया जाए यानि जितने ही राजनेति कि उन्हेन राइट थे अब वो पुलिटिकल राइट से भी पूरी तरह से उन्हें बंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और और्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साजिश चीन की शी जिन्पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चीन्पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द, उनके अपने ही उनकी उस एमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोखली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सخت रुख अख्तियार किये हुए है ब्रष्टा चार को ले करके और यह जो ताजा कोड का फैसला है यह इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत ब्रष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ, उनकी नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नय पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं जो पदका दुरूपियों कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पदका खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभ्यान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिनपिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तिया रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुँचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहट अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभ्यान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुँचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम आरोप में कोर्ट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वतर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन यूयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे, आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे, ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे, आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए, उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली, आरोप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरि शी जिन पिंग किया छवी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नही हैं और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाय मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते ह कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी ह चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घदारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से लेने का आरोप इन पुरू मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनसमेंट थे जि कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ति है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुरू मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग क इसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती अगरत ने एक बड़े हैवीवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के ज प्रिश्वत लेने और रश्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है। लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला। यह फैसला लेई चीन अलत ने सुनाया है। लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है। यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत। और ये सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर। और ये सख सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए। शी जिनपिंग अब भ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है किस तरह से वो भ्रिस्तारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक भ्रष्टाचार के ऐसे मामले की कोर्ट में सुनवाई ही और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दिय दी गई है और ये फरमान कोर्ट ने सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ गलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुप्योग करते हुए ये शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाए मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाए मौत सुनाई गई उससे दो दिन पहले भी दो सीनियर कोड कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था रश्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राषटपती शीये जिनपिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप यह भी है कि शीये जिनपिंग के लिए गया और क्या इसी लिए पोड में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ न यानि एक हैविवेट कुरू मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस उप मंत्री का सुन लेजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुँचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भरष्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को पेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले स जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत्त के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्म मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर् उत्तर चीन के जिलिन प्रांग से जुला बताया जा रहा है और यहीं मौझूद इंटरमेडियेट बिपल्स कोट ऑफ चांग जुन ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार न कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में व्रष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिन की सखती और सखती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी ही सख्ती चीन में देखी गई है दरसाथ बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाए हुए हैं उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम को ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद है वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शीजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ये कदम आगे बढ़ाए, उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है, चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो, चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो, लेकिन उनके तमाम वो साथी, जो हर महकमे में मौझूद हैं, वो उनके साथ व पूरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है, शी जिन्पिंग के ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया, कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया, और जो ताजा मामला सामने आया, पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इस पद का दूरूपयों करने का दोशी पाया गया, उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया, और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयान, अगर इसे हम डॉलर में देखें, तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था, हाला कि सुन पर में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर फेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर र लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिन पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिन पिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार क आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए। रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए। लेकिन जीम के गानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है। के लिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में किदम उठ होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते सिर्वे पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत और चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिफाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुवत लेते पाये गए तो उसका अंजाम सخट से सखट क्या हो सकता है ये मिफाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में केश चला और पूर्व मंत्री सुन लेजुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनक उन्हें को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने व अख्तरुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है ले सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम म मौझूद हैं क्या नय पालिका में ऐसे कुछ लोग मौझूद तो नहीं है जो पदका दुरूपयों कर रहा हैं जो ब्रश्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महीकमे में तो ऐसे और hypothetical मौझूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पदका खलत इस्तिमाल कर रहे हैं और इ सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके। सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है। संत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिनपिंग ने सोची और उसी के तहट अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है। उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं। क्योंकि शी समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं। लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं। और इसी लिए भी शी जिनपिंग ने इस तरह की साय मौत दी जा सकती है। क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है। लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने। और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब और उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोर्ट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है। जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी। अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है, कोई साज़श रष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है। आला कि पुरी कोट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया यह गया कि चीन के पुर्वत्तर शेहर चांग्चून की अदालत ने यह देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अश्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे। ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे। आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्हो ने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्त नहीं था अला कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया चवी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिनपिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाय मौत तक आरोग तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिनपिंग इसक मौत है यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भ उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से रेखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से ल बिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद इंटर्मेडियेट पीपल्स कोट ऑफ चांक्यून ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी को धी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंज के खलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थज़दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने गानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहा है कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पुर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला नहीं चीन अलत ने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख सजा कोट ने इसी लिए भी सुनाई है ताकि प्रष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिन्पिंग अब प्रष्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भिश्टार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टा चार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रश्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई खी और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्भ मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट ने सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ गलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपियों करतिवे शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि ये से जिन पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है जिसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़कि पूर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पूर्व मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस उप मंत्री का सुन देजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे क्या शी जिनपिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंटा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिनपिंग अब भरिश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी गुमिया खर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकी चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मौझूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुनको उर्व के राजनाथिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनाथिक अधिकार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिए गए हैं जिस्के वो राजनाथिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन्पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन्पिन की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसे बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। कि अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सखती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशय बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन्पिंग का था क्योंकि शी जिन्पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आख मूंद कर शी जिन्पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें। फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है। से हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था। कि सुन पर आरूप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमेत्ताइं भी इनके कारेकाल में बरती जा रहे हैं। और तमाम ऐसे कई आरूप इन पर लगते रहे हैं। स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर भेर का आरूप ही इन पर लगा था। यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके। ऐसे आरूप लगे थे। 2018 से ही जब इस तरह के आरूप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू हुई। लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार क आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए, रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए, लेकिन जीम के खानून के मताबिक, जो ताजा मामला सामने आया, जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है, मंत्री सुन लिजुन को ज सरश्रम कारावास यानि मौद से पहले भी दो साल जेल में पूरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिनपिन किस तर विवस्था में पदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यहीं साबित करने के लिए आखिरकार शी जिनपिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वर खाबीज थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिर जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम क आधेश दे दिया गया है यह इस तीशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनके निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उन से जरासी भी घद्दारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें। कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बा का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुखस उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगिर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा मे सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भरष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरूप में कोट में एक बड़ी सुनवा में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सकत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिष्वत लेने का दोशी पाया जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया जाने पर उन्हें सजाए मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने गलत इस्तेमाल किया वो काम ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्ट नहीं था आला कि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन पिंग किया छवी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी ब्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते है कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहत आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और ये ही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से लेखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अलाकि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहट ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changkin ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्व कर दिया जाए सुन पुर्व मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये शिन जिन्पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन्पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन्पिंग उन्हें तुरंट पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन्पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्डे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवी वेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन्पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहाँ फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन चीन अलत ने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि भरष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए शी जिन्पिंग अब भरष्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भरिस्तार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग होता है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टा चार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टा चार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावर्फुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाए मौत दिय दी गई है और ये फरमान कोर्ट ने सुनाया है उप मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरूप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुप्यों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा कोर्ट में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाव फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेश्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गए थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग की विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना का भी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि श्री जिन पिंग के ये विरोधियों और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौब तक पहुंचाया गया था ये भी कई एहम साथ है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से भरष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते है क्योंकि जो ताजा मामला साबने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि पुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वे पुर्व मंत्री को सजाय मौथ चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या स्जी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि स्जी जिन्पिंग अब भरेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरे वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि कुरोना को फेलाने का आरोप लगा लेकिन इसी COVID-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी गुमियां फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक उर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओर्ट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जारा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैध रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोग तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुँचा गया क्या अब चीन में भरष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शखस का नहीं है पल की एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौध डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसे बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है। अधिकारी और उनके इर्दिग्रत बैठे लोग उसे घुन के तरह चट कर रहे हूं। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। कि अभी पद पर मौझूद हैं वो किसी तरीफे से कोई दोखा तो नहीं दे रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्स को नहीं बलक उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिनपिंग की चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक और सुबह की गणजाई शी जिनपिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजा काम सजाय मौत तक पहुँच रहा है आला कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिनपिंग की और से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पत का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई च अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पत पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमेताएं भी इनके कारिका चाल में बरती जा रहे हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेरफेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभा लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिन पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिन पिंग का रुख बहत सखत है कि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि रष्टा-चार के आरोप म किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जा लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए थी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी ज अरजी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चर रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक मौकरियां बेची है क्योंकि यह एक बड़े पत्वरखावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिप्ल कोट ऑफ चांग्चुन ने यह भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को यह सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आग उन्हें बंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है यह इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते यह हैं कि अब देश में यानि चीन में जो उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया यह भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गये तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है यह मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और उर्व मंत्री सुन लेजुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे ह यानि उनकी जवी को लेकर के कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके एरदगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे, दीमक की तरह चैट तो नहीं कर रहे, जिसमें वो अपने विस्तार, पादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्था ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और ये जो ताजा कोड का फैसल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के रहे हिती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तौर पर पुख्टा करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस वात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकळा तो नहीं हो रहा है जिन्गों को हन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन्पिंग ने सोची और उसी के तहब अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा अतार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सख्त कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साजश रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये अरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरक आसपात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आसपास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साज़िश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उ इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिनपिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिनपिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी है और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिनपिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिनपिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोट अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों क को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनेसमेंट थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरु तरचीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पोलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब र बज़दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आलाकि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अ पूलूसी में लगे रहते हैं याen जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके एृद्गिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है कि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला देखने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए शी जिन्पिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो फ्रष्टारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग होदा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करें या फिर फ्रष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट में सुनाया है उपमंत्री पर सरकारी अधिकारीों के साथ कलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेतरित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरूपयोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खिलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भ्रेष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना का भी आरोप है यानि आरोप ये भी है किसे जिन पिंग के ये बिरोधियों के और क्या इसी लिए पोड में इस तरह की कानूनी कारवाई चलाकर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साबने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि पूर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेड पूर्व मंत्री को सजाय मौथ चीन में सुना दी गई है नाम उस्तुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरुप्यों करने का दोशी पाया गया है खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेष्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है। तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे। लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को पेरें, वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे। पुरी गुमियां भर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओड़ने दोशी पाया, तो सुना दी उन्हें सजाय मौत, यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं, और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं, बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है, बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था, आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन मे अवैद हत्यार रखने का भी लगा था, अबला दरसल पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुड़ा बताया जा रहा है, और यहीं मवजूद इंटरमेडियेट बिपल्स कोट ऑफ चांग चुन ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर द लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी नीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है, लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया, क्या इसी और इशारा भी कर रहे हैं, क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया, वो किसी आम शखस का नहीं है, बलकि एक पुर्व मंत्री का है, यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टाचार का दोशी पाया जाता है, तो उसे सजाय मौदिस गई है, और इससे पहले भी कुछ ऐ जैसे ही सखती चीन में देखी गई है, दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे हैं, उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौखलाय हुए हैं, उन पर तरह तरह के आरोप नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से, उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े, वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं, जो उनसे लगे हुए हैं, और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावरती एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की, यानि वो अपनी घर्यवा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं, कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अ करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का, धरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं, पुरे सिस्टम का है, कि सिक्योर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं, वो किसी तरीके से आफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं, और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोड के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं, क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोड ने सुनाई है, सजा मौत, यानि कोड ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है, जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था, जिसके जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना, जिसके जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो, नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो, जो शी जिन्पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंत्री वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंत्री का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौथ चीन की कोट ने सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिनपिंग का था क्योंकि शी जिनपिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मौंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा की ध्वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाय मौट तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीकेंग से वो अपने पद पर कावीज हैं इसका वो दुरूप्यों कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूप्यों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फाइदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का र आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जा लेकिन चीन के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरू मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बल पुरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिन किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिन से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि यह एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने अंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें। कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बा का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुखस उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उ शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तेजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकत है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरूप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना प जिन पिंग की अगर कोई मुखालफ़त करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिश्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन यूयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्योग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अश्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीयों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था आला कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन्पिंग किया छवी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी न सामने आया है, जब चीन में शी जिन्पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया, कोड के जरीए सजाए मौत तक, आरोप तो रिश्वत लेने का था, लेकिन शी जिन्पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं, कि उनकी मुखालफत कर करने का अंजाम मौत है, यानि जो शी जिन्पिंग चाहते हैं, वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने, जिन पर उनका बश चलता है, क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है, उनके इरादे कुछ और भी हैं, और उनक वो चाहते हैं, कि उनका पूरा साथ दिया जाए, उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं, जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है, लेकिन जब खबर ये आती है, कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं, तो उन्हें मौत तक पहुच देते हैं, शी जिन पिंग, और ये ही बताने की कोशिश हुई है, क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था, अगर भारती रूपियों के हिसाब से रेखें, तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था, अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे, आरोपों के तहत ये भी पाया गया था, कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे, जिनमें कई बड़े बिजनसमेन थे, जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी, और ये अपना फाइदा रेखते थे, ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांथ में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं, उससे वन्चित कर दिया जाए, इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है, इसे कुर्ग कर दिया जाए, सुन, पूर्व मंत्री, उमर इनकी 53 साल की है, ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे, ये शिन पिंग को लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर ल इंजाईश होती है, शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं, लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो, शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैविवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है, हाला कि आरोप ये भी लग रहा है, कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाब भी थे, और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया, आरोप ये भी लग रहे हैं, कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं, जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहत हैं, यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो, सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मوجود लोग किया करते हैं, लेकिन शी जिन पिंग की फित्रत भी यही है, कि अगर शी जिन पिंग को जो काम भरदाश्ट नहीं, वैसा करते अगर कोई पाया गया, या इसकी भनग भी गुपत पुर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है। मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और ये सब हुआ है रिश्वत लेने और रष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और ये सखत सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि रष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब भ्रष्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है किस तरह से वो व्रिस्तारवाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखाल्फत करे या फिर भ्रष्टा चार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बान मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट ने सुनाया है उप मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ गलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुप्योग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुंचा को सजाए मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ पोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था घष्टा अचार करने और पदखा दुरुपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जि जिन पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाए मौत तक पहुंचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से ब्रश्टा अचारियों का और उतका विरोद करने वारों का अंजा आम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साब ने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेग कुरु मंत्री को सजाए मौत चीन में सुना दी गई है नाम मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेन का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होगी उने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सखत रुख दिखा रहे हैं तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार की अधिकारियों पर लगे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेबें हां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत्र के दुरूर का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तहे से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्व मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उधारन चीन से सामने आया ह बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांक से जुड़ा बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में व्रश्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रश्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी ही सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौखलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीटी को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीटी दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक औरव मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है आना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इरदगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आख मूंद कर शी जिन्पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रह ही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बतायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के और से ऐसी कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंतरी सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयां अगर इसे हैं डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत ले रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉग ट्रेडिंग में हेरवेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फाइदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शीजिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शीजिनपिंग का रुख बेहद सخت है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंतری सून लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलगी मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सर्श्रम कारावास यानि मोत से पहले भी दो साल जेल में पुरू मंतری को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस् गुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरीन प्रांत में चैनुकार हैं उनसे बचित कर दिया जाए यानि हुए जितने भी राजनेतिक उने राइटी थे अब वह फो प्लिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उनने वंचित कर दिया गया है इसके साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दे दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरिये ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाएगए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन लेजुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को लेकर के कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने अंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिनपिंग लगातार इसे अब टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नये पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं जो पद का दुरूप अलाकि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात क भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुखसान तो नहीं पहुँचाया जा रहा है और इसी लिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहट अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपन शी जिन पिंग समय समय पर उने उतसाहित करते रहते हैं लेकिन किया ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़े साझिश रच रहें और इसलिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन्पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साजश रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वतर शेहर चांग्चुन की अदालत में ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी वह लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्हों ने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीं की इन्हों ने घलतीयों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्हों ने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था अला कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया छवी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भ अधारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो, तो उसे वो बक्षते भी नहीं हैं। शी जिनपिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है। यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने, जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं, उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है। लगातार शी जिनपिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहत आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उन का पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा हैं लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिनपिंग और ये ही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से रेखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद इंटर्मेडियेट पीपल्स कोर्ट ऑफ चांक्युन ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी को धी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंज के खलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाफ भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने गानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहा है कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में तोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोट ने इसलिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिन्पिंग अब घ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो घ्रिस्तारबाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग मुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द घिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई ही और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट में सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरोगा नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने पद का दुरुप्योक करतिवए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्थ दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ पोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था रश्टा अचार करने और पदधा दुरूप्यों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती स्री जिन्पिंग की विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये लिए लिए ये से जिन्पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाए मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और खुद का पिरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि पुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट पुर्व मंत्री को सजाए मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिनपिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुँचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिनपिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी COVID-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक उर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां की शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा है और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब जीन में रष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ कोट में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे है क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चत सो बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जांकने की कोशिश की यानि वो अपनी खिरेबा में भी जांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी छवी को और जादा मजबूत करने के लिए जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिग्रत बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के भीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन्पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और्व मंत्री को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शक्स को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिस जिम्मेदारी की सिस्टम और जादा सटीक हो जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नूगा का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरिक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐस सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि पूर मंतरी को सजाए मौथ चीन की कोट ने सुनाई है हाला कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नी कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौजूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक व सुभा के ध्वन जाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाय मौत तक पहुंच रहा ह आना कि उसके लिए बकायत पूरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग की ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दूरू प्रियंड डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही हैं और तम पर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिन्पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिन्पिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश् में इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना ह और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस् इसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौ प्रान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरीन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट प्रांत में जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो फोलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी personal property थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है यह इस तिशा में बढ़ ख़वादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले, जो भी उनसे जरासी भी ख़वादारी करेगा, उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा, बताया ये भी जा रहा है, कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है, कि अगर रिश्वत लेते पाए गए, तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है, ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला, और और्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया, और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है, लेक यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं, कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई, कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की, शी जिन्पिंग की तो नहीं थी, ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन्पिंग घिरे हुए हैं, और अब कोई दुनिया में वो अपनी छवी सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये था, कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं, उससे निपट वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों, और अंदर से उनकी विवस्था ही खोकली होती जा रही हो, और बताया यही जा रहा है, कि इसी कड़ी में शी जिन्पिंग अब बेहत सخت रुख अक्तियार किये हुए हैं, भरष्टा चार को लेकर के, और ये जो ताजा कोड का फैसला है, ये इसी कड़ी में उठाया गया, कदम माना जा रहा है, क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना, अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है, लेकिन शी जिन्पिंग का मकसद है, कि सबसे पहले उनके अपने देश में, यानि ची कारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें, ये एक बड़ा मामला है, जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है, शी जिन्पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं, ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं, कि इन इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है, हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है, ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके, सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं, तो उन्हें डर इस बात का भी है, कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है, जिन अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभ्यान चलाने की शी जिन्पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनक कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यह ही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया थ लिजितर था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपियोब करने का दोशी पाय जाने पर उनहें सजाय मौत सुना दी गई है अलगि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था आना कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया चबी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास परदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी ब्लैन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अं आसपास के लोग तो जरूर मानें जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहत के वे कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिन में कई बड़े बिजनसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुरोतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौजूद इंटरमेडियेट पीपल्स कोर्ट ऑफ चांक्यून ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुर्व मंत्री उमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंट पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन्पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैविवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन्पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है कि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला देखने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुनिया भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो ब्रिस्तारवाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ गलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपयोग करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भरष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियोग करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राश्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूँ का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोग ये भी है कि ये से जिन्पिंग के लिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेड कुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन बेजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरुप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुँचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा लगे इसी COVID-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओड़ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधिकार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिन की सक्ती और सक्ती के साथ कोट में उठाए गए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकी एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौध डिस गई है और इस से पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिनपिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिनपिंग खुद बौखलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है। अधिकारी और उनके इर्दिग्रत बैठे लोग उसे घुन के तरह चट कर रहे हूं। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। क्या अभी पड़ पर मवजूद हैं। वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे। क्या वो कहीं अपने पड़ का घलत इस्तिमाल तो नहीं कर रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिनपिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिनपिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिनपिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिनपिंग की शी जिनपिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं जो इस शी जिनपिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्स को नहीं बलक उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिनपिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिनपिंग की शवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शवको सुबह की धुन जाईश शी जिनपिंग को दिखाई दे रही है त और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर ऑफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोप भी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीकें से वो अपने पद पर काभीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताएं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉण ट्रेडिंग में हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे टाकि इनका फाइदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिन्पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिन्पिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जे वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित कर करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि यह एक बड़े पत्वर खावीज थे ऐसे में चीन के पु आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्ट यानि चीन में जो कुछ भी चले, वो उनकी निगरानी में चले, उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीये ही चले, जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा, उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा, बताया ये भी जा रहा है, कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्ह मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पर पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उनपर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोखली होती जा रही हो और बताया कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरिस सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नायपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पदका दुरूप्यों कर रहा है जो भरष्टाचार में लिप्त है क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को लेकर के और जादा पुखतयार रणनीती बनाई जा सके, सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुखता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है, कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा त लिखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को कि जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पूरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आनकि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पुर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपियों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाए मौत सुना दी गई है अलाकि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरोप उन पर लगे थे आरोप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीयों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरोप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानी वो काम ये करते रहे जो शी जिन पिंग को परदाश्त नहीं था अलाकि शी जिन पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन्पिंग किया चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी न सामने आया है, जब चीन में शी जिन्पिंग ने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया, कोड के जरीए सजाए मौत तक, आरोप तो रिश्वत लेने का था, लेकिन शी जिन्पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं, कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है, यानि जो शी जिन्पिंग चाहते हैं, वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने, जिन पर उनका बश चलता है, क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है, उनके इरादे कुछ और भी हैं, और उनक में वो चाहते हैं, कि उनका पूरा साथ दिया जाए, उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं, जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है, लेकि जब खबर ये आती है, कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं, तो उन्हें मौत तक मुचा देते हैं, शी जिन्पिंग, और यही बताने की कोशिश हुई है, क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था, अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें, तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर मिलती थी, और ये अपना फाइदा रेखते थे, ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांथ में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं, उससे वंचित कर दिया जाए, इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है, इसे कुर्ग कर दिय जाए, सुन, पुर्व मंत्री, उमर इनकी 53 साल की है, ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे, ये शिन जिन पिंग को लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिरवात में यही मान कर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है, वरना जरा भी शप और शुबय की गुंजाईश होती है, शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं, लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब रष्टाचार किया जा रहा हो, शी जिन पिंग की नीती के कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है, आला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया, आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और भ्रष्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला देखने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है किस तरह से वो बिस्तारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ गलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपियोग करतिवे शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस से लिक दो दिन पहले भी दो सीनियर कोड़ कोड़ में ऐसा ही फैसला सुनाया था प्रेश्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करने का भी आरोप है यानि आरोप ये भी है किसे जिन पिंग के ये विरोधियों और क्या इसी लिए पोड़ में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम साथ है लेकिन सवाली कि क्या आभी जिन पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साबने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि एक पुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट पुरु मंत्री को सजाए मौत चीन में सुना दी गई है नाम उसकुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होनी उन्हें इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी COVID-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी गुमिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक के गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक तक तौँचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्त का नहीं है बलकी एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन पिंग खुद बौफलाय हुए हैं उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबात की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई ओर देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही हैं क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चत को बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घरेबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसी लिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंतरिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का धरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शेजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शेजिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शेजिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्स को नहीं बलक उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में शी जिन पिंग की चाहे दुनिया शी जिन पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक व सुबह की धुन जाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर ऑफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरूपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान अगर इसे हम डॉलर में दे इसका वो दुरूपयों कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं उसके बाद इस मामले की सुनवाई होड में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जीन पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जीन पिंग का रुख बहत सखत है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए। नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंत्री को काटना होगा। अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा। उसका अंजाम मौत होगा। और यहीं साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजा मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन। आरोप रिश्वत लेने का, अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का, कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी, उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा, आरोप तो यहां तक लगा था कि इनोंने नौकरियां बेची है, क्योंकि ये एक बड़े पत पर खावीज थे, ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में, जिरिन प्रांत में मौझूद, Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है, कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए, बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधि से उन्हें बंचित कर दिया गया है, इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रापर्टी थी, उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है, ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है, कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं, कि अब देश में, यानि चीन में जो कुछ भी चले, वो उनकी निगरानी में चले, उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले, जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा, उसे इसी तरह मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा, बताया ये भी जा रहा है, कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तर अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है। ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चड़ा और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं। शी चिन पिंग घिरे हुए हैं और अब वोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा। कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोखला तो नहीं कर रहे है। दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे हैं जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्था ही खोखली होती जा रही हो। और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सخت रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बड़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अब टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं क्या नय पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं जो पदका दुरूपयों कर रहे हैं जो भरष्टा चार में लिप्त हैं क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पदका खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा खदम माना जा रहा है, हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है, ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके, सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं, तो उन्हें डर इस बात का भी है, कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है, जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है, क्या वहां लोग उनके सिस है, अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है, उनको पार की नजर से देखा जा रहा है, क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं, क्या नहीं, क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है, वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है, उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते है लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इरदगेर मवजूद हैं मुसकुराते रहते लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताज मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीति के खिलाव कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आनकि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिष्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिष्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अपिस्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए और कई अधिकारियों की इनोंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इनोंने लिए आरोप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिन्पिंग को परदाश्त नहीं था आना कि शी जिन्पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन्पिंग किया चबी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास परदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो, तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंत्री को पहुँचा दिया कोड के जरिये सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था, लेकिन शी जिन पिंग इसके जरिये अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है, यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया मानें, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें, जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है, उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है, लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनक पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है, लेकि जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग और यही बताने की कोशिश हुई है, क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था, अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था, अला कि आरोप इन पर बहुत से ल मिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे, ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांथ में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं, उससे वंचित कर दिया जाए, इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है, इसे कुर्ग कर दिया ये शी जिन पिंग को लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है, वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है, शी जिन पिंग के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवी वेट और मंत्री को सजाय हाला कि आरूप ये भी लग रहा है, कि दरशल शी जिन पिंग के ये खिलाफी थे, और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने गानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तख पहुचा दिया। लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और ब्रश्टाचार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टाचार का दोशी पाए जाने पर और यह सखत सजा कोटने इसलिए भी सुनाई है ताकि भरष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए शी जिनपिंग अब भरष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भरष्टारबात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द घिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावर्फुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाए मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपयोग करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था घ्रस्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें कड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना का भी आरोप है यानि आरोग ये भी है किसे जिन्पिंग के ये बिर और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाली कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से भ्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलकि तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेट कुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उसुप मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त पर लगे है लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें हां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को भेलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े अपने पत्त के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भ्रष्टा चार के मामले में कोट ने दोशी पाय में सजाय मौथ है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पूर्म मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पूर्व मंत्री पर चीन में अवैद हति दार रखने का भी लगा था अमला दरसर पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांग से जुड़ा बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुँचा गया क्या अब जीन में भरष्टाचार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टाचार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौखलाय हुए हैं उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारबाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चत सो बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंदों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूस करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पुरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्ता को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है अना कि ये सकत रूख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्द गिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पातर हो यानि वो आज़ ओन या शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शवकों सुभा के ध्वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजा मौत तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के और से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोर्ट के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पत का दुरूपयों किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोर्ट में एक लंबी सुनवाई च अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पत पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयों कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमित्ताएं भी इनके कारेक काल में बरती जा रहे हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंग ट्रेडिंग में हेरफेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयों कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिन पिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिन पिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार क आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंतری सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंतری को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस् गुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वक लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रापर्टी थी उसे भी निलाम कर परने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनके निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे ज मौत की सजा तक तोचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिश्वत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्त से सख्त क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये क खास बात है वो ये कि दरसल शी जिनपे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राश्ट्रे इस तर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने अंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिनपिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिनपिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकद भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उस से निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने यी उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हो और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सخت रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिनपिंग लगातार इसे अप टटो कर रहे हैं जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है ह जाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन्पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इ सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुपसान तो नहीं पहुँचाया जा रहा है और इसी लिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन्पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभ्यान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर अंजाम तक पहुँचाया जा सकता है लेकिन शी जिन्पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोर्ट में ए जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौद की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिश्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत में ये देखा कि 646 मिलियन यूयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया थ और एसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दिगई ए अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पदगा इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिन्पिंग को परदाश्ट नहीं था आला कि शी जिन्पिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिन्पिंग किया छवी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साज़िश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए ये एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिन्पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुँचा दिया कोड के जरीए सजाय मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन्पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिन्पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बस चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन्पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते य जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन्पिंग और यही बताने की अंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनेसमेंन थे जिसके एवज में इन्हें रि प्लिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ति है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पूर्व मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समूं का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐ कि इसे कई खास पदों पर बैठकर अगर इस तरह का भ्रष्षाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे क्लिए काम किया जा रहा हो तो फिरृ शी जी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्डे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन्पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतच के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है। सजा मौत से पहले दोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है। रश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को देखा जाए। शी जिन्पिंग अब भ्रश्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं। कि दुन्या भर में शी जिन्पिंग की खुद की जवी क्या है। किस तरह से वो भ्रश्टार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं। ये एक अलग होता है। और इसे लेकर वो लगातार घिरते चले जा रहे हैं। लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करें। या फिर भरश्टाचार का दूशी पाया जाए। तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है। पताया ये गया कि एक रश्टाचार के ऐसे ही मामले की कोड में सुनवाई हुई। और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है। और ये फरमान कोड में सुनाया है। उपमंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा। रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे। और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर ओंफिसर्स के खलाफ पुर्ट में ऐसा ही फैसला सुनाया था रश्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन्पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि श्री जिन्पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुंचाया गया था खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साब ने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बलके तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैविवेड पुरु मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उसको मंत्री क ऻुआ सुन लिजुन है जिनें रिश्वत लेने का दोसी पाया गया है अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होगी उने इस अंजाम तक पहुंटा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भ्रेश्टा चार को लेकर अपना सखत रुख दिखा रहे हैं तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह की कई और आरोप लगातार की अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें और आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही कोविड-19 यानी को फैलाने का आरोप लगा लेकिन इसी कोविड-19 के तरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिष्ट अधिकारियों पर ही अपने पत के दुरूब का आरोप लगा है और उसके बिदर उन पर इसी तहे से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि घ्रष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकी चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हत्यार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुड़ा बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिन की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुँचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिन की सख्ती और सख्ती के साथ कोट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौध डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी ही सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री रिस्तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौखलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद की नीटी को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीटी दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिग्रत बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शीजिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गया तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही और भी चाहिए अगे बढ़ा है उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में स्षी जिनपिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिनपिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तुमाम वह साथी जो हर महकमे में मआश्व forts Nun रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा के ध्वंजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के और से ऐसी कुछ लोगों क संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाय गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीकें से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे की अनिमित्ताएं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉण ट्रेडिंग में हेर भेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावीत कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चाहर के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आंसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के गानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है منطری सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलगी मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सशरम कारावास यानी मौत से पहले भी दो साल जेल में पूरु मंतری को काटना होगा और यह सخت सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पतफर खावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट ऑफ चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार ह यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्थर पर खड़े हो रहे हैं COVID-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने अंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कोरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं और अब पुरी दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाय मौद भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिं शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पि अरी तोर पर पुखता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को लेकर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला त और उसी के तहप अब एक एक कर बोने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है कि क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्यूंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूँं से लड़ सकती ह उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुँचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरुमंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरुमंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोल्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वतर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपियों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी अरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरक आसपात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया छवी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आसपास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साज़िश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उ इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिनपिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिनपिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया मानें कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं उनके इरादे कुछ और भी चुकी है लगातार शी जिनपिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घदारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिनपिंग और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से लेने का आरोप इन पुरू मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपों के तहत ये भी पाया गया था कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे जिनमें कई बड़े बिजनेसमेंट थे ज कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ति है इसे कुर्ग कर दिया जाए सुन पुरू मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग क इसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती प्रष्ट ने एक बड़े हैवीवेट और मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरोप ये भी लग रहा है कि दरसल शी जिन पिंग के ये खिलाप भी थे और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आ यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मवजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिन पिंग को जो काम भरदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्तचरो के जरिये शे जिन्पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पिछले दिनों ऐसा ही देखने को मिला है क्योंकि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रश्टाचार के आरोपों में तोशी पाये जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाये गए पूर्व मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टा चार का दोशी पाये जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि घ्रष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब भ्रष्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भ्रिस्तार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भ्रष्टा चार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक भ्रष्टा चार और ये फर्मान कोट ने सुनाया है उकमंत्री पर सरकारी अधिकारीों के साथ खलत विवार करने का आरोप लगा आप्राधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपयोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाफ कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें कड़ी सजा सुनाई गई थी आरूपी पर राश्ट्पती श्री जिन पिंग के विरोजियों के एक समूउं का नेतित्व करना कभी आरूप है यानि आरोग ये भी है किसे जिन्पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरहे की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से ब्रश्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला साब ने आया है जिसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़कि पूर्व मंतरी के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पूरु मंतरी को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंतरी का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिनपिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिनपिंग अब भरिश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिश्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा लेकिन इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिश्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके पर उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया खर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओर्ट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक दंड ही नहीं बलकी चीन में सजाए मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वुत्तर चीन के जिलिन प्रांक से जुला बताया जा रहा और यहीं मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधिकार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए हैं उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंदों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृबा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरसल ये सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद है वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि तरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर यह कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्व पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक व सुभा के ध्वनजाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के और से ऐसी संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरूपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी प पाया गया था हाला कि सुन पर आरूप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमित्ताएं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरूप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉप ट्रेडिंग में हेर भेर का आरूप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा हो सके ऐसे आरूप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरूप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बख्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बहुत सख्त हैं क्यूंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि व्रष्टा चार के आरूप में किसी को सजाय मौत सुना दी जायए रिश्वत लेने के आरूप में किसी को आशी पर लटकाने की सजा सुना इजाruct का लिकिन चीम के खानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी द कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्ता में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही था करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरू मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस् पाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताइं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि यह एक बड़े पत्वर खाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर मे जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और पुर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये कि दरसल शी जिनपे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं यानि उनकी जवी को ले करके कई तरह के सवाल अंतर राष्ट्रे स्तर पर खड़े हो रहे हैं कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिनपिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिनपिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिन्पिंग अब बेहत सخت रुख अख्तियार किये हुए है ब्रष्टा चार को लेकर के और ये जो ताजा कोड का फैसला है ये इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत ब्रष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिन्पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ, उनकी नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक ले और इस तरह की हरकत करने से बचे ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है शे जिन पिंग लगातार इसे अब टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद है क्या नयपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पद का दुरूपयों कर रहे हैं जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मैकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवे अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिनपिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तिरा रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है इभीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अव्यान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक-एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्यूंकि शी जिनपिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूँ से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिनपिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिनपिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को कि जा सकती है कि अब रष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यहीं हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया थ थी और अशिवत्त लेने का दोशी पाया जाने पर अपने पद का दुरूपयों करने का दोशी पाया जाने पर उन्हें सजाए मौध सुना दी गई आलगी आरोक तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोक इन पर ये भी लगा था कि ये स्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि कोविड नाइंटीन के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इनोंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्ट नहीं था आना कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पातरों को ही रखा है शी जिनपिंग किया छवी भी ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आसपास परदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी सामने आया है जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरीए सजाए मौत तक आरोप तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंज मौत है यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्यूंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भाप भी चुकी है लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसमें वो चाहते ये हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदों पर की कोशिश हुई है क्योंकि ये भ्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से देखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे आरोपो इसके थे ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद इंटर्मेडियेट पीपल्स कोट ऑफ चांग्चुन ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पुलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इ इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी इशब और शुबय की गुंजाईश होती है शी जिन पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसी कई खास पदों पर बैट कर अगर इस तरह कब रश्टाचार किया जा रहा हो शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं और ऐसा ही देखने को भी मिला कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक बड़े हैवीवेट पुर्व मंत्री को सजाय मौत सुना दी है हाला कि आरूप ये भी लग रहा है कि दर पुचा दिया आरूप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुपतचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है क्योंकि पूर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टाचार के आरोपों में तोशी पाये जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तूरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाये गए पूरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और भरष्टा चार का दोशी पाये जाने पर और यह सख्त सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि रिश्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिन पिंग अब भरष्टा चार के मुद्दे पर काफी सख्त नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिन पिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो विस्तार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनके मुखालफत करें या फिर भरष्टा चार का दूशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टा चार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई हुई और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट में सुनाया है उप मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरुपियों करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गमभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुचा कोड में सुनवाई के बाद आखिकार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उस सिर्क दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉंफिसंस के सलाव फोर्ट ने ऐसा ही फैसला सुनाया था रह्ष्टा अचार करने और पदखा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें कड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समुगा नेतित्व करने कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि श्री जिन पिंग के ये विरोधियों और क्या इसी लिए ओर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चला तर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आभी जिन पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और उद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के पुर्व मंतरी के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पुरु मंतरी को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस पुरु मंतरी का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होगी उने इस अंजाम तक पहुचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सखत रुख दिखा रहे हैं तरसल बताया ये भी जा रहा है कि दिखास के पन्नों को फेरें, कहां कही बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें, खुद चीन पर ही COVID-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा, यह इसी COVID-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कही वरिष्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप क आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया फर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भ्रष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए म मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रख पूर्ट ऑफ चांग चुन ने ये भी कहा कि सुन को और के राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी नीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक तक तौँचा गया क्या अब जीन में व्रष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए रहे हैं कुछ इसी ओर इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकी एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौद डिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तार बाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उने चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इलाकों में वर्चत सो बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावरती देश के साथ उनके संबंदों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पूरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उनने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घरेबा में भी जांक कर ये दे अंत्रिक्रत बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये मिशन है आंत्रिक सुरप्षा को लेकर के अब अपने देश के भीतर ही सफाई अभ्यान चलाने का तरह सल ये सफाई अभ्यान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्योर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे क्या वो कहीं अपने पद का घलत इ फैसले के बात खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और्व मंतरी को कोट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू नूगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना अबदारी कर रहे हैं या फिर इंडिरिकली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि यह सक रिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द अना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था kiunki शी जिन पिंग ये चाहते हैं ऑनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मूंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे अमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें। पहले भी कुछ senior officers पर इसी तरह के संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है। 70 million dollar की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था। हाला की सुन पर आरूप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर काभीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं। और कहतरे की अनिमित्ताएं भी इनके कारिकाल में बरती जा रहे हैं। और तमाम ऐसे कई आरूप इन पर लगते रहे हैं। स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर भेर का आरूप ही इन पर लगा था। यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे। टाकि इनका फायदा हो सके। ऐसे आरूप लगे थे। 2018 से ही जब इस तरह के आरूप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही। लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था। कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं। उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं। या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है। क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरूप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए। रिश्वत लेने के आरूप में किसी को आसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए। दो साल जेल में पूरु मंत्री को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें, सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन्पिन किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए है जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में खदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही थाबित करने के लिए आखिरकार शी जिन्पिन से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने बद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखाबीस थे ऐसे में चीन के पुर्वत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी personal property थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस तिशा में बढ़ाया गया कदम माना जा रहा है कि शी जिन पिंग चाहते ये हैं कि अब देश में यानि चीन में जो कुछ भी चले वो उनकी निगरानी में चले उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा बताया ये भी जा रहा है कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है कि अगर रिशुत लेते पाए गए तो उसका अंजाम सख्ट से सख्ट क्या हो सकता है ये मिसाल कायम करने के लिए ही चीन की अदालत में ये केश चला और और्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गया लेकिन जो सबसे खास बात है कोविड-19 के वक्त भी पुरी दुनिया ने उंगले चीन पर ही उठाई कि क्या कुरोना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साजिश चीन की शी जिन्पिंग की तो नहीं थी ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चीन्पिंग घिरे हुए हैं और अब वोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशक्कत भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उस से निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा कि क्या उनके एर्दगिर्द उनके अपने ये उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे है दीमक की तरह चट तो नहीं कर रहे है जिसमें वो अपने विस्तार वादी नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो और बताया यही जा रहा है कि इसी कड़ी में शी जिनपिंग अब बेहत सखत रुख अख्तियार किये हुए हैं भरष्टा चार को ले करके और यह जो ताजा कोड का फैसला है यह इसी कड़ी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है लेकिन शी जिनपिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश म यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें ये एक बड़ा मामला है जो आज पूरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बड़ा हुआ है शी जिन पिंग लगातार इसे अप टटोलने की कोशिश कर रहे हैं ये खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पूरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद है क्या नयपालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं है जो पद का दुरूपयों कर रहे हैं जो भरष्टाचार में लिप्त हैं क्या पुलिस मेकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं है जो इसी तरह से अपने पद का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा खदम माना जा रहा है हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का खदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है यह भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खुखला तो नहीं कर रहा है उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुफसान तो नहीं पहुचाया जा रहा है और इसी लिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिन पिंग ने सोची और उसी के तहप अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है कि क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगेर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा में सफाई अभियान को तीजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगा तार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन्पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम आरोप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना पड़ा और उस सुनवाई में जब उन्हें दोशी पाया गया तो एक सखत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई है जिन्पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोर्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है। COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्होंने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम य या चबी भी है ये फित्रत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साजिश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है, जब चीन में शी जिन पिंग ने एक पुर्व मंद्री को पहुचा दिया, कोड के जरीए सजाए मौत तक, आरोप तो रिश्वत लेने का था, लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं, कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है, यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं, वो पूरी दुनिया मानें, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर मानें, जिन पर उनका बश चलता है, क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं हैं, उनके इरादे कुछ या भाप भी चुकी है, लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, और इसमें वो चाहते ये हैं, कि उनका पूरा साथ दिया जाए, उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं, जिनें उन्होंने बड़े बड़े पदो पर बिठा कर रखा है, लेकिन जब खबर ये आती है, कि उनके साथ ही उनके अपने घदारी कर रहे हैं, तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं, शी जिन पिंग, और यही बताने की कोशिश हुई है, क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला छोटा मोटा नहीं था, अगर भ ये अपने पद पर रहते हुए, कुछ लोगों को अवैद रूप से फायदा पहुचा रहे थे, जिन में कई बड़े बिजनसमेंन थे, जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी, और ये अपना फायदा रेखते थे, ऐसे में, पुरोतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौझूद, Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जितने भी political rights हैं, उससे वंचित कर दिया जाए, इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है, इसे कुर्ग कर दिया जाए, सुन पुर्व मंत्री, उमर इनकी 53 साल की है, ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रह रहते हैं, ये जिन्पिंग को लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन्पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है, वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है, शी जि बैट कर अगर इस तरह कप रष्टाचार किया जा रहा हो, शी जिन्पिंग की नीती के खलाफ, उनकी मर्जी के खलाफ, कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन्पिंग उन्हें परदाश्त नहीं करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इ ये खिलाब भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानूनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिन्पिंग की फित्रत भी यही है कि अगर शी जिन्पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनक भी गुप्त मंत्री को रिश्वत लेने और रश्टा चार के आरोपों में दोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है। लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरों से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला। यह फैसला नहीं चीन अलत में सुनाया है। लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सरश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है। यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत। और ये सब हुआ है रिश्वत लेने और फ्रष्टाचार का दोशी पाए जाने पर। और ये सखत सजा कोटने इसी लिए भी सुनाई है ताकि फ्रष्टाचार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए। शी जिनपिंग अब फ्रष्टाचार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं अना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो विस्तारबाद को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखाल्फत करे या फिर फ्रष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक प्रष्टाचार के ऐस सजाए मौत दे दी गई है और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहार करने का आरोप लगा आपरादीक गिरों का नेतृत्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपन पद का दुरुप्योग करते हुए शेयर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरु मंत्री को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसंस के खलाफ कोड ने ऐसा ही फैसला सुनाया था रहष्टा चार कर ख़रने और रच्ड़ दुरूपियों करने के मामले में उनिंग्भी सजा सुनाई गई थी निए बंड़ी ब्स जाने लिए ओंड में इस तरह की खानुणी कारवाई चलाकर सजाय मौत पहुंचाया गया था ये भी कई एहम सा हैं लेकिन सवाली कि क्या आभी जिन्पिंग इसी तरह से व्रष्टा अचारियों का और उदका विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है इसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़के तुर्व मंत्री के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट कुरू मंत्री को सजाय मौथ चीन में सुना दी गई है नाम उस मंत्री का सुन लिजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे है क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुँटा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहे हैं दरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिष्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहे अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तरह से कोड की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी दुनिया भर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में कोड ने दोशी पाया त तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक तंड ही नहीं बलकी चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था अबला दरसल पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुड़ा बताया जा रहा है और यहीं मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वन्चित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिससे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ति को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब जीन में रश्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ ओट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भ्रष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे क्या वो अवैद रूब से विस्तारवाद की नीटी को आगे बढ़ा रहे है क्या उनकी नीटी दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारबाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से उन्हें चाहे शाम, दाम, दंड, देट से कुछ भी कदम क्यों ना उठाना पड़े वो अपने आसपास के उन इराकों में वर्चस्व बनाना चाहते हैं जो उनसे लगे हुए हैं और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंदों को जोड़कर भी देखा जा रहा है लेकिन जब पुरी तुनिया में उनकी इस चवी को लेकर उनके नाम को लेकर किरकिरी हुई तो उने अपने सिस्टम में ही एक बार फिर से जहांकने की कोशिश की यानि वो अपनी घृवा में भी जहांक कर ये देखना चाहते हैं कि क्या तुनिया में अपनी चवी को और जादा मजबूत करने के जो वो कदम उठा रहे हैं ऐसा तो नहीं कि दीमक की तरह उनके देश में ही कुछ वरिष्ट अधिकारी और उनके इर्दिगर्द बैठे लोग उसे घुन की तरह चट कर रहे हूं और इसलिए शी जिन्पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है और ये विशन है आंत्रिक सुरक्षा को ले करके अब अपने देश के फीतर ही सफाई अभियान चलाने का तरह असलिए सफाई अभियान आसपास के बातावरान का नहीं पूरे सिस्टम का है कि सिक्यूर्टी सिस्टम में क्या कहीं जो विश्वास पात्र लोग उनके अभी पद पर मवजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का घलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्टली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गए तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड़ चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का विशह बन गया है क्योंकि किसी आम शक्त को नहीं बलकि एक पूर मंत्री को सजाए मौत चीन की कोट ने सुनाई है अना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पि जिन पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शवको सुभा की ध्वन जाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कार्म आगया बढ़ाई जाती है शी जिन पिंग के ओर से ऐसे ही कुछ लोगों को आरोपी बनाया गया कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हे पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन युयान अगर इसे हम डॉलर में देखें तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीकेंग से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमित्ताइं भी इनके कारिकाल में बरती जा रही हैं और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉंक ट्रेडिंग में हेर फेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हित में प्रभावित कर रहे थे टाकि इनका फाइदा हो सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोर्ट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आंसी पर लटकाने की सज सुनाई गई है मंतरी सुन लिजुन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानि मौत से पहले भी दो साल जेल में पुरु मंतरी को काटना होगा और ये सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से डरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में कदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाए मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप रिश्वत लेने का अपने पद पर रहते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पत्वरखावीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद इंटरमेडियेट पिपल कोट ऑफ चांग्चुन ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वंचित कर दिया जाए यानि जितने भी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पुलिटिकल राइट्स से भी पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी परसनल प्रॉपर्टी थी उसे भी निलाम करने का आदेश दी द उनकी वफादारी करने वाले लोगों के जरीए ही चले जो भी उनसे जरासी भी घदारी करेगा उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा। की अदालत में ये केश चला और पूर्व मंत्री सुन ले जुन को रिश्वक्त लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। कुरुना को पुरी दुनिया में पहलाने की एक बड़ी साज़िश चीन की शी जिन्पिंग की तो नहीं थी। ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी चिन्पिंग घिरे हुए हैं और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये था कि पुरी दुनिया में जो उन पर आरोप लग रहे हैं उससे निपटने से पहले उन्हें ये भी देखना होगा। कि क्या उनके इर्दगिर्द उनके अपने ही उनकी उस इमारत को खोकला तो नहीं कर रहे हैं। क्यारी में उठाया गया कदम माना जा रहा है क्योंकि एक मंत्री को सजाए मौत भरष्टा चार के मामले में देना अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है। लेकिन शी जिन्पिंग का मकसद है कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानी चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने। ताकि उनके खिलाफ उनकी नीती के खिलाफ उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की हरकत करने से बचें। ये एक बड़ा मामला है जो आज पुरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बढ़ा हुआ है। अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है। हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कदम चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है। ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तिया रणनीती बनाई जा सके। सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं तो उन्हें डर इस बात का भी है। कि भीतर इभीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है। अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शीजिन पिंग ने सोची और उसी के तहफ अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है। उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिन्पिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रूओं से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिन्पिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं जो उनके इर्दगिर मवजूद हैं मुस्कुराते रहते हैं लेकिन एक बड़ी साजिश रच रहे हैं और इसी लिए भी शी जिन पिंग ने इस तरह की अपनी आंत्रिक सुरक्षा मे सफाई अभियान को तेजी से आगे बढ़ाया है और उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है क्या भरष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम पहुचाया जा सकता है लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही है कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पुरु उप मंत्री सुन ले जुन को रिश्वत लेने के आरोप में कोट में एक बड़ी तो एक सकत कदम उठाया गया और इस पुरु मंत्री को सजा मौत सुनाई गई है जिन पिंग की अगर कोई मुखालफत करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनकी नीती के खिलाफ गदारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साजश रिष्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पुरी कोल्ट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वतर शेहर चांग्चुन की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान यानि डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पुर्व मंतरी सुनलिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूपियो करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे आरोप इन पर ये भी अगे थे आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्हों ने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारीयों की इन्हों ने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्हों ने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्हों ने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्त नहीं था आला कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया छवी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्ट नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो, साज़िश कर रहा हो, घद्दारी कर रहा हो, तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब च लेकिन शी जिन पिंग इसके जरीए अपने उन विरोधियों को संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मुखालफत करने का अंजाम मौत है, यानि जो शी जिन पिंग चाहते हैं, वो पूरी दुनिया माने, कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने, जिन पर उनका ब बादों को दुनिया भाप भी चुकी है, लगातार शी जिन पिंग अपने विस्तारवादी नीती के तहट आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, और इसमें वो चाहते हैं कि उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की और से जो उनके साथ हैं, जिनें उन्होंने बड़े बिठा कर रखा है, लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं, तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन पिंग, और यही बताने की कोशिश हुई है, क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था, अगर भार अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था, अला कि आरोप इन पर बहुत से लगे थे, आरोपों के तहत ये भी पाया गया था, कि ये अपने पद पर रहते हुए कुछ लोगों को अवैद रूप से फाइदा पहुचा रहे थे, जिन में कई बड़े बिजनेसमेंट थे, जिसके एवज में इन्हें रिश्वत मिलती थी, और ये अपना फाइदा रेखते थे, ऐसे में पुरुतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मौझूद इंटरमेडियेट पीपल्स कोर्ट आफ चांक्यून ने कहा है, कि सुन को उनके तमाम जित ये एक विरोधी समू का नेत्रित्व कर रहे थे, ये शिन पिंग को लगने लगा था, और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे, क्योंकि शिर्वात में यही मानकर शी जिन पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है, वरना जरा भी शप और किया जा रहा हो, शी जिन पिंग की नीती के खलाफ, उनकी मर्जी के खलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो, तो फिर शी जिन पिंग उन्हें परदाश्ट नहीं करते हैं, और ऐसा ही देखने को भी मिला, कि इसी थस्दे को चीन की एक अदालत ने एक कानुनी कारवाई करते हुए, इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया, आरोप ये भी लग रहे हैं, कि शी जिन पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं, जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं, यानि जो शी जिन पिंग को पसंद हो, सिर्फ वही का उनकी इर्दगिर्द मवजूद लोग किया करते हैं, लेकिन शी जिन पिंग की फितरत भी यही है, कि अगर शी जिन पिंग को जो काम परदाश्ट नहीं, वैसा करते अगर कोई पाया गया, या इसकी भनक भी गुप्तचरों के जरिये शी जिन पिंग को लगी, तो फिर उस साचार के आरोपों में दोशी पाय जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है, लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला, यह फैसला यही चीन पिंग कालत ने सुनाया है, लेकिन सजाय मौत से पहले दोशी पाय गए पुरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है, यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत, और यह सब हुआ है, रिश्वत लेने और घरश्टा चार का दोशी पाय जाने पर, और यह सख सजा भविश्य में चीन में सोचे, उसे एक सबक मिल सके, और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए, शी जिनपिंग अब भरश्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं, हना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की छवी क्या है, किस तरह से वो विस्ता बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं, ये एक अलग होता है, और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं, लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करें, या फिर भरश्टा चार का दोशी पाया जाए, तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँच ये एक और उसकी बान की चीन से सामने आई है, पताया ये गया कि एक रश्टाचार के ऐसे ही मामले की कोर्ट में सुनवाई थी, और एक पावर्फुल मंत्री कहे जाने वाले उर्भ मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है, और ये फर्मान कोर्ट ने सुनाया है, उक मंत्री प वो करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपयोग करते हुए शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोर्ट तक पहुँचा कोर्ट में सुनवाई के बार आखिर कार उन्हें सजाए मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंत्री को सजाए मौत सुनाई गई है उस सिर्फ दो दिन पहले भी दो सीनियर कोफिस सब्सक्राइब करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गए थी आरूपी पर राष्टपती श्री जिन्पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरूप है यानि आरूप यह है यह से जिन्पिंग के लिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर ससाय मौत तक पहुचाया गया था यह भी कई एहम सब्सक्राइब लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन्पिंग इसी तरह से ब्रश्टा चारियों का और विरोध करने वारों का अं मंत्री के साथ गई एक हैवी वे पूर्व मंत्री को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उढस फूर्प मंत्री का सुन लिजून जिने रिश्वत लेने यहां डेशी पाया गया है अपने पार्ट का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन इसary का शी शी जिन्पिंग का धिरोधी होगी उने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब ब्रेश्टा चार को लेकर अपना सखत रुख दिखा रहे हैं तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को पेरें अब ये मसला पुरी दुनिया भर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पुर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओडने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाय मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक तंड ही नहीं बलकि चीन में सजाय मौत है और उसका ये ताजा उधारन चीन से सामने आया है पताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पुर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोग तो इस पुर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांथ से जुला बताया जा रहा और यहीं मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिए गये हैं जिससे वो राजनेतिक गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन्पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन्पिंग की सख्ती और सख्ती के साथ कोट में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी सख्ती चीन में देखी गई है दरसे बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस्तर पर लगे हैं उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद की नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़ कर भी देखा जा रहा है। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। कि अभी पद पर मौजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोका तो नहीं दे रहे हैं क्या वो कहीं अपने पद का गलत इस्तमाल तो नहीं कर रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं। और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं। क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजा मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिद्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिद्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिद्मेद कि सिस्टम और जादा सटीक हो जिसके जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जि के विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रश्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया यानि ये सकती थी शी जिन पिंग की शी जिन पिंग अब ये चाहते हैं कि उनके देश में पूरे सिस्टम में इसी तरह से सफाई हो ज्याए पालिका में शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहट ही इस तरह के मामलों को देखा जा रहा है और ये ताजा मामला तो दुनिया भर में चर्चा का कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात्र हो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर ही कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़ा रहे चाहे दुनिया भर में श इश्वास पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शको सुभा के ध्वनजाईश शी जिन पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुँच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन पिंग की औ कोड के कड़गरे में खड़ा किया गया और जो ताजा मामला सामने आया पता चला कि इससे फैसले के दो दिन पहले भी कुछ सीनियर आफिसर्स पर इसी तरह के संगीन आरोप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरो मंत्री सुन लेजून को रिश्वत लेने का आरोपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी पाया गया उन्हें रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और रिश्वत थी करीब 646 मिलियन यूयान अगर इसे हम तो 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का इन्हें दोशी पाया गया था हाला कि सुन पर आरोप 2018 में लगे थे कि जिस तरीके से वो अपने पद पर कादीज हैं इसका वो दुरूपयोग कर रहे हैं और कहतरे कि अनिमेताएं भी इनके कारेकाल में बरती जा रही है और तमाम ऐसे कई आरोप इन पर लगते रहे हैं स्ट्रॉप ट्रेडिंग में हेर फेर का आरोप ही इन पर लगा था यानि कि अपने पद पर रहते हुए ये पद का दुरूपयोग कर रहे थे और वहां के शेयर बाजार को अपने हितमे प्रभावित कर रहे थे ताकि इनका फायदा ह सके ऐसे आरोप लगे थे 2018 से ही जब इस तरह के आरोप इन पर लगने लगे थे उसके बाद इस मामले की सुनवाई कोट में शुरू ही लेकिन इसमें सबसे एहम रोल शी जिनपिंग का था कि क्या वो ऐसे लोगों को बक्षना चाहते हैं उन्हें कोई मौका देना चाहते हैं या शी जिनपिंग का रुख बेहद सख्त है क्योंकि बहुत कम देशों में इस तरह की मिसाल देखने को मिलती है कि ब्रश्टा चार के आरोप में किसी को सजा मौत सुना दी जाए रिश्वत लेने के आरोप में किसी को आंसी पर लटकाने की सजा सुनाई जाए लेकिन चीम के कानून के मताबिक जो ताजा मामला सामने आया जिसमें इस पुरु मंत्री को जो सजा सुनाई गई है मंत्री सुन लिजिन को जो सजा सुनाई गई उसमें सिर्फ आसी की सजा मौत की सजा ही नहीं बलकि मौत की सजा मिलने से पहले दो साल का सरश्रम कारावास यानी मौत स सख्त सजा इसलिए भी क्योंकि बताया ये जा रहा है कि आने वाले वक्त में लोग इस तरह की हरकत करने से टरें सहमें और वो इस बात का एहसास रखें कि शी जिन पिंग किस तरह से बेहद सख्त रुख अख्तियार किये हुए हैं जो उनकी मर्जी के खिलाफ विवस्था में पदम उठाएगा उसका अंजाम मौत होगा और यही साबित करने के लिए आखिरकार शी जिन पिंग से जिसने भी घुस्ताखी की उसे सजाय मौत सुनाई गई जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये उसी पुरु मंत्री की तस्वीर है और नाम है सुन लिज्वन आरोप करते हुए पद के घलत इस्तेमाल करने का कोविड के टाइम भी उस दौरान जिस तरह से विवस्था चल रही थी उस दौरान भी कुछ अनिमित्ताएं करने का आरोप इन पर लगा आरोप तो यहां तक लगा था कि इन्होंने नौकरियां बेची है क्योंकि ये एक बड़े पतफरखाबीज थे ऐसे में चीन के पुर्वोत्तर में जिरिन प्रांत में मौझूद Intermediate People Court of Changchun ने ये भी कहा है कि ना सिर्फ सुन को ये सजा सुनाई जाए बलकि उन्हें अब आगे के तमाम हथिया जितने भी अधिकार हैं उनसे वन्चित कर दिया जाए यानि जितने केशी राजनेतिक उन्हें राइट्स थे अब वो पूरी तरह से उन्हें वंचित कर दिया गया है इसके साथ साथ जो उनकी अपनी पर्सनल प्रापर्टी थी उसे भी नेलाम करने का आदेश दी दिया गया है ये इस दिशा में बढ़ाया गया कदम माना जारा है कि शी जिन लोगों के जरीए ही चले, जो भी उनसे जरासी भी घद्दारी करेगा, उसे इसी तरह मौत की सजा तक तौचा दिया जाएगा, बताया ये भी जा रहा है, कि दरसल मिसाल कायम करने के लिए इस तरह की बात सामने भी आई है, कि अगर रिश्वत लेते पाए गए, तो उसका अ संत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने का दोशी पाया गया और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है, लेकिन जो सबसे खास बात है वो ये, कि दरसल शी जिन पे पुरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह से कुख्यात होते चले जा रहे हैं, यानि उनकी जवी को लेकर के क एक बड़ी साज़िश चीन की, शी जिन पिंग की तो नहीं थी, ऐसे में कई बड़े और गंभीर आरोपों में शी जिन पिंग घिरे हुए हैं, और अब कोई दुनिया में वो अपनी 26 सुधारने की मशकत भी कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये था, कि पुरी दुनिया में जो उ प्रट तो नहीं कर रहे है, जिसमें वो अपने विस्तार, वादी, नीती को आगे बढ़ाना चाहते हों, और अंदर से उनकी विवस्ता ही खोकली होती जा रही हो, और बताया यहीं जा रहा है, कि इसी कड़ी में शी जिन पिंग अब बेहत सخت रुख अख्तियार किये हुए ब्रष्टा चार को ले करके, और यह जो ताजा कोड का फैसला है, यह इसी कड़ी में उठाया गया, कदम माना जा रहा है, क्योंकि एक मंत्री को सजा मौत ब्रष्टा चार के मामले में देना, अपने आप में दुनिया भर के लिए मिसाल है, लेकि शी जिन पिंग का मकसद ह कि सबसे पहले उनके अपने देश में यानि चीन में ही ये फैसला एक मिसाल बने, ताकि उनके खिलाफ, उनकी नीती के खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कदम उठाने वाले और अपना स्वार्थ सिद्र करने में लगे हुए अधिकारी या मंत्री सबक लें और इस तरह की ह खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके अलावा भी और कौन-कौन से ऐसे लोग पुरी सिस्टम में चीन के भीतर मौजूद हैं, क्या नय पालिका में ऐसे कुछ लोग मौजूद तो नहीं हैं, जो पद का दुरूपयों कर रहे हैं, जो भरष्टाचार में लिप्त हैं, क्य पुलिस महिकमे में तो ऐसे और लोग मौजूद नहीं हैं, जो इसी तरह से अपने पत का खलत इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसी लिए भी अब इसी सफवी अभियान के तहट इसे उठाया गया एक बड़ा कदम माना जा रहा है, हाला कि पिछले कुछ दिनों से इस तरह का कद चीन में शी जिन पिंग के आदेश के बाद उठाया गया है, ताकि सुरक्षा को ले करके और जादा पुख्तियार रणनीती बनाई जा सके, सुरक्षा जब वो बाहरी तोर पर पुख्ता करना चाहते हैं, तो उन्हें डर इस बात का भी है, कि भीतर ही भीतर उनका सिस्टम सुरक्षा को ले कर कहीं खोकला तो नहीं हो रहा है, जिन लोगों को उन्होंने बहुत ही खास पदों पर बैठा कर रखा है, क्या वहां लोग उनके सिस्टम को खोकला तो नहीं कर रहा है, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बड़ा नुपसान तो नहीं पहुँचाया जा रहा ह और इसलिए अपनी पूरे सुरक्षा तंत्र में एक सफाई अभियान चलाने की शी जिनपिंग ने सोची और उसी के तहट अब एक एक कर होने कोने से उन लोगों को तलाशा जा रहा है उनको पार की नजर से देखा जा रहा है क्या अपना ये काम इमानदारी से कर भी रहे हैं क्या नहीं क्योंकि शी जिनपिंग की जो बड़ी सेना है वो तो बाहरी शत्रों से लड़ सकती है उसके लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है शी जिनपिंग समय समय पर उन्हें उत्साहित करते रहते हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं ज उसी कड़ी में ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है। दुनिया भर में इसकी चर्चा भी लगातार हो रही है। कि क्या रिश्वत लेने पर सजाय मौत दी जा सकती है। क्या भष्टाचार करने पर आदमी को मौत के अंजाम तक पहुँचाया जा सकता है। लेकिन शी जिन पिंग चाहते यही हैं कि उनका उठाया गया ये कदम पुरी दुनिया में मिसाल बने और इसी लिए ये ताजा मामला सामने आया जब पूरु उप मंत्री सुन लेजुन को रिश्वत लेने के आरूप में कोट में एक बड़ी सुनवाई में शामिल होना जिन पिंग की अगर कोई मुखालफ़त करता है तो उसे मौत की सजा सुननी पड़ेगी अगर शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ कोई जाता है तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा अगर कोई उनके नीती के खिलाफ ख़दारी करते हुए आगे बढ़ता है कोई साज़श रिश्टा है तो उसका अंजाम क्या हो सकता है यही बताने की कोशिश इस सजा के दरिये की गई है आला कि पूरी कोट में प्रोसीजर चली जिसमें पाया ये गया कि चीन के पुर्वत्तर शहर चांग्चून की अदालत ने ये देखा कि 646 मिलियन युयान याने डॉलर में 91 मिलियन डॉलर की रिश्वत लेने का दोशी इन पूर्व मंत्री सुन लिजुन को पाया गया था और ऐसे में रिश्वत लेने का दोशी पाय जाने पर अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाय जाने पर उन्हें सजाय मौत सुना दी गई है, अला कि आरोप तो इन पर और भी कुछ लगे थे, आरोप इन पर ये भी लगा था कि ये अश्वार्थ के लिए किसी एक व्यापारी को नुकसान से बचाने के लिए स्टॉक मार्केट में भी हेरा फेरी कर रहे थे। ऐसे कई संगीन आरूप उन पर लगे थे। आरूप तो उन पर ये भी लगा था कि COVID-19 के दर्मियान अपने पद का इन्होंने घलत इस्तेमाल किया और कई अधिकारियों की इन्हो ने घलतियों को छुपाया अपने स्वार्थ के लिए उसके लिए रिश्वत इन्होंने ली आरूप इन पर ये भी लगा कि इन्होंने सरकारी नौकरियां बेची यानि वो काम ये करते रहे जो शी जिनपिंग को परदाश्त नहीं था आला कि शी जिनपिंग ने हमेशा से अपने इर्दगिर अपने विश्वास पात्रों को ही रखा है शी जिनपिंग किया चबी भी है ये फितरत भी है कि वो कभी भी अपनी विचार धारा से इतर लोगों को अपने आस पास बरदाश्त नहीं करते और अगर कोई उनकी प्लैनिंग से उलट काम कर रहा हो साजिश कर रहा हो घदारी कर रहा हो तो उसे वो बक्षते भी नहीं है और इसलिए एक ताजा उधारन सामने आया है जब चीन में शी जिनपिंग ने एक पुर्व मंतरी को पहुचा दिया कोड के जरिये सजाय मौत तक आरोग तो रिश्वत लेने का था लेकिन शी जिनपिंग इसक मौत है यानि जो शी जिनपिंग चाहते हैं वो पूरी दुनिया माने कमसकम उनके अपने आसपास के लोग तो जरूर माने जिन पर उनका बश चलता है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ चीन तक ही सीमित नहीं है उनके इरादे कुछ और भी हैं और उनके इरादों को दुनिया भ उनका पूरा साथ दिया जाए उन लोगों की ओर से जो उनके साथ हैं जिने उन्होंने बड़े बड़े पदों पर बिठा कर रखा है लेकिन जब खबर ये आती है कि उनके साथ ही उनके अपने घद्दारी कर रहे हैं तो उन्हें मौत तक पहुचा देते हैं शी जिन और यही बताने की कोशिश हुई है क्योंकि ये ब्रष्टाचार का मामला चोटा मोटा नहीं था अगर भारती रूपियों के हिसाब से रेखें तो करीब साथ अरब रुपई की रिश्वत लेने का आरोप इन पुरु मंत्री पर लगा था अला कि आरोप इन पर बहुत से ल बिलती थी और ये अपना फाइदा रेखते थे ऐसे में पुर्वतर चीन के जिलिन प्रांत में ही मवजूद Intermediate People's Court of Changchun ने कहा है कि सुन को उनके तमाम जितने भी पोलिटिकल राइट्स हैं उससे वंचित कर दिया जाए इनकी अपनी जितनी भी नीजी संपत्ती है इसे क पुर्व कर दिया जाए सुन पुर्व मंत्री ओमर इनकी 53 साल की है ये एक विरोधी समों का नेत्रित्व कर रहे थे ये जिन्पिंग को लगने लगा था और शी के लिए ये अब उस तरह से वफादार नहीं थे क्योंकि शिरवात में यही मानकर शी जिन्पिंग ने ऐसे बड़े ओदों पर लोगों को रखा है वरना जरा भी शप और चुबह की गुंजाईश होती है शी जिन्पिंग उन्हें तुरंद पत से हटा देते हैं लेकिन ऐसे कई खास पदों पर बैठ कर अगर इस तरह का भ्रष्टाचार किया जा रहा हो शी जिन्पिंग की नीती के खिलाफ उनकी मर्दी के खिलाफ कोई अपने फाइदे के लिए काम किया जा रहा हो तो फिर शी जिन्पिंग उन्हें परदाश्त नहीं करते और ऐसा ही देखन के ये खिलाब भी थे और इसी लिए भी शी जिन्पिंग ने कानुनी कारवाई करते हुए इन्हें मौत के अंजाम तक पहुचा दिया आरोप ये भी लग रहे हैं कि शी जिन्पिंग दरसल कई ऐसे लोगों से घिरे उड़े हैं जो सिर्फ उनकी चापलूसी में लगे रहते हैं यानि जो शी जिन्पिंग को पसंद हो सिर्फ वही काम उनके इर्दगिर्द मौजूद लोग किया करते हैं लेकिन शी जिनपिंग की फितरत भी यही है कि अगर शी जिनपिंग को जो काम परदाष नहीं वैसा करते अगर कोई पाया गया या इसकी भनग भी गुपतचरों के जरीए शी जिनपिंग को लगी तो फिर उसका खात्मा ही उनका अंजाम होता है पुर्व मंत्री को रिश्वत लेने और रष्टा चार के आरोपों में तोशी पाए जाने पर आखिरकार सजाय मौत दी गई है लेकिन एक दुनिया के और दस्तुरें से हटकर भी यहां फैसला देखने को मिला यह फैसला यही चीन अलत ने सुनाया है लेकिन सजाय मौत से पहले तोशी पाए गए पुरु मंत्री को दो साल की सश्रम कारावास की भी सजा सुनाई गई है यानि दो साल तक पहले मशक्कत के साथ जेजेल की सजा काटनी होगी और फिर उसके बाद मिलेगी सजाय मौत और यह सब हुआ है रिश्वत लेने और घ्रष्टा चार का दोशी पाए जाने पर और यह सख सजा कोट ने इसी लिए भी सुनाई है ताकि प्रष्टा चार की जो भविश्य में चीन में सोचे उसे एक सबक मिल सके और मिसाल के तौर पर इस मसले को दिखा जाए शी जिनपिंग अब प्रष्टा चार के मुद्दे पर काफी सखत नजर आते हैं हाना कि दुन्या भर में शी जिनपिंग की खुद की चवी क्या है किस तरह से वो भ्रष्टार बात को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं ये एक अलग हुद्दा है और इसे लेकर वो लगातार गिरते चले जा रहे हैं लेकिन अब उनके इर्द गिर्द कोई उनकी मुखालफत करे या फिर भरष्टाचार का दोशी पाया जाए तो किस तरह उसे अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ये एक और उसकी बानगी चीन से सामने आई है पताया ये गया कि एक रष्टाचार के ऐसे ही मामले की कोड में सुनवाई खी और एक पावरफुल मंत्री कहे जाने वाले उर्व मंत्री को सजाय मौत दे दी गई है और ये फरमान कोड में सुनाया है उक मंत्री पर सरकारी अधिकारियों के साथ खलत विवहर करने का आरोप लगा आपराधिक गिरों का नेत्रित्व करने का भी आरोप लगा और आरोप सिर्फ इतना ही नहीं था आरोप ये भी था कि वो अपने बद का दुरूपियों करतिवे शेर बाजार में भी हेर फेर कर रहे थे रिश्वत ले रहे थे और इस तरह से कई बेहद गंभीर अपराधों को अंजाम दे रहे थे और इन तमाम आरोपों के बाद ये मामला कोड तक पहुँचा कोड में सुनवाई के बाद आखिर कार उन्हें सजाय मौत सुनाई गई है लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिस दिन पुरू मंतरी को सजाय मौत सुनाई गई उससे एक दो दिन पहले भी दो सीनियर कॉफिसर्स के खलाफ कोड में ऐसा ही फैसला सुनाया था भेष्टा अचार करने और पदधा दुरूपियों करने के मामले में उन्हें गड़ी सजा सुनाई गई थी आरोपी पर राष्टपती श्री जिन पिंग के विरोधियों के एक समूं का नेतित्व करना कभी आरोप है यानि आरोप ये भी है कि ये से जिन पिंग के ये बिए और क्या इसी लिए पोर्ट में इस तरह की कानूनी कारवाई चलातर सजाय मौत तक पहुचाया गया था ये भी कई एहम सा है लेकिन सवाल है कि क्या आवी जिन पिंग इसी तरह से ब्रष्टा अचारियों का और खुद का विरोध करने वारों का अंजाम देखना चाहते हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया है जिसी आम शक्स के साथ नहीं हुआ बड़कि पूर्व मंतरी के साथ हुआ यानि एक हैवी वेट पूर्व मंतरी को सजाय मौत चीन में सुना दी गई है नाम उस मंतरी का सुन देजून है जिने रिश्वत लेने का दोशी पाया गया है अपने पद का दुरूप्यों करने का दोशी पाया गया है लेकिन सवाल ये भी खड़े होने लगे क्या शी जिन्पिंग का विरोधी होने इस अंजाम तक पहुंचा गया है लेकिन खास बात ये है कि शी जिन्पिंग अब भरिश्टा चार को लेकर अपना सख्त रुख दिखा रहा है तरसल बताया ये भी जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी इसी तरह कि कई और आरोप लगातार कई अधिकारियों पर लगे थे लेकिन कुछ और समय पहले अगर हम चीन के इतिहास के पन्नों को फेरें वहां कई बड़े वरिश्ट अधिकारियों पर ये आरोप लगते रहें खुद चीन पर ही कोविड-19 यानि को पहलाने का आरोप लगा इसी कोविड-19 के तवरान इसी के मसले से जुड़े कई वरिश्ट अधिकारियों पर भी अपने पत के दुरूप का आरोप लगा है और उसके उन पर इसी तह से कोट की कारवाई चली है लेकिन अब ये मसला पुरी गुम्याँ खर में लोगों का ध्यान अपनी और खीच रहा है कि चीन में एक पूर्म मंत्री को भरष्टा चार के मामले में ओट ने दोशी पाया तो सुना दी उन्हें सजाए मौत यानि भरष्टा चार की सजा जेल ही नहीं और सिर्फ आर्थिक रंड ही नहीं बलकि चीन में सजाए मौत है और उसका ये ताजा उदारन चीन से सामने आया है बताया ये भी जा रहा है कि दरसल इस पूर्व मंत्री पर वहां के शेर बाजार को अवैद रूप से प्रभावित करने का भी आरोप लग रहा था आरोप तो इस पूर्व मंत्री पर चीन में अवैद हथियार रखने का भी लगा था पुर्वत्तर चीन के जिलिन प्रांट से जुला बताया जा रहा और यहीं मौजूद Intermediate People's Court of Changchun ने ये भी कहा कि सुन को उनके राजनेतिक अधिकार से भी वंचित कर दिया जाए यानि कि उन्हें अब कोई और राजनेतिक अधियार नहीं होंगे ऐसे तमाम अधिकार उनके चिन लिये गए हैं जिसे वो राजनेतिके गलियारों में कोई कदम आगे बढ़ा सके लेकिन इसके साथ साथ उनकी सारी मीजी संपत्ती को कर लिये जाने का आदेश भी कोट ने दिया है लेकिन कई एहम सवाल अब ये भी खड़े हो रहे हैं कि क्या शी जिन पिंग की मुखालफत करना यानि उनका विरोध करना भी उन्हें इस हशर तक पहुचा गया क्या अब चीन में भरष्टा चार करने वालों का अंजाम यही होगा क्योंकि शी जिन पिंग की सक्ती और सक्ती के साथ ओड़ में उठाए गए कदम कुछ इसी और इशारा भी कर रहे हैं क्योंकि जो ताजा मामला सामने आया वो किसी आम शख्स का नहीं है बलकि एक पुर्व मंत्री का है यानि अगर पुर्व मंत्री भी भरष्टा चार का दोशी पाया जाता है तो उसे सजाय मौदिस गई है और इससे पहले भी कुछ ऐसी ही सखती चीन में देखी गई है दरसल बताये जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से चीन पर और शी जिन्पिंग पर जिस तरह के आरोप अंतरराश्ट्री इस तर पर लगे है उसे लेकर शी जिन्पिंग खुद बौफलाय हुए है उन पर तरह तरह के आरोप लगे कि क्या वो अवैद रूप से विस्तारवाद के नीती को आगे बढ़ा रहे हैं क्या उनकी नीती दुनिया में कई और देशों के लिए परेशानी का सबब बन रही है क्या वो विस्तारवाद की नीती के तहट चाहे जिस भी तरीके से और इसी के तहट कई ऐसे उनके सीमावर्ती देशों के साथ उनके संबंधों को जोड़कर भी देखा जा रहा है। और इसी लिए शी जिन पिंग ने एक बड़े पैमाने पर मिशन पिछले कई दिनों से छिड़ा हुआ है। कि अभी पद पर मौजूद हैं वो किसी तरीके से कोई धोखा तो नहीं दे रहे हैं। क्या वो कहीं अपने पद का दुरूपियों करते हुए शी जिन पिंग की नीतियों के खिलाफ कोई कदम तो नहीं उठा रहे हैं और ऐसे तमाम सवाल अब इस कोर्ट के फैसले के बाद खड़े होने लगे हैं क्योंकि अब एक और वो मंतरी को कोर्ट ने सुनाई है सजाए मौत यानि कोर्ट ने एक ऐसे शखस को मौत की सजा सुनाई है जो जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ था जिसकी जिम्मेदारी थी कि चीन में विवस्था को और सुचारू रूप से आगे बढ़ाना जिसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों का भरोसा पूरी न्याय पालिका पर हो नोगों का भरोसा उस चीन में चल रहे सिस्टम पर हो जो शी जिन पिंग की अगवाई में आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसे एक के बाद एक कई और मसले सामने आए जिससे ये देखने और सुनने मिला कि दरसल शी जिन पिंग की नजर तो पूरी दुनिया पर अपना वर्चस्व कायम करने की है लेकिन उनके आस पास उनके इर्द गिर्द उनके विश्वास पात रही ऐसे कई लोग हैं जो उनसे घद्दारी कर रहे हैं या फिर इंडिरेक्ली कुछ ऐसा कर रहे हैं जो शी जिन पिंग को गवारा नहीं है एक ऐसा ही मामला जब सामने आया कि पूर्व उपमुक्य मंतरी वहां रष्टाचार के दोशी पाए गये तो इस पूर्व मंतरी का मसला कोड चला गया य शिक्षा विभाग में चाहे वकालत में हो या पुलिस महकमे में क्या ऐसे तो वरिष्ट पदों पर लोग नहीं बैठे हैं जो इस शी जिन पिंग की नीती के खिलाफ जा रहा हो और ऐसे में अब उनकी सफाई के लिए चलाए गए इस कदम के तहत ही इस तरह के मामलों को द सुनाई है हाना कि ये सख्त रुख शी जिन पिंग का था क्योंकि शी जिन पिंग ये चाहते हैं कि उनके आसपास उनके इर्दगिर्द जो कोई भी हो उनका विश्वास पात रहो यानि वो आँख मोंद कर शी जिन पिंग की नीतियों पर भरोसा करे और उनकी नीतियों पर यह कदम आगे बढ़ाए उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है चाहे दुनिया भर में शी जिन्पिंग की छवी जो भी हो चाहे दुनिया शी जिन्पिंग को कुछ भी कह रही हो लेकिन उनके तमाम वो साथी जो हर महकमे में मौझूद हैं वो उनके साथ विश्व पात्र बने रहें लेकिन अगर जरा भी शक व सुभा के ध्वन जाईश शी जिन्पिंग को दिखाई दे रही है तो फिर उसका अंजाम सजाए मौत तक पहुंच रहा है आना कि उसके लिए बकायत पुरी कारवाई आगया बढ़ाई जाती है शी जिन्पिंग के और से ऐसी संगीन आरूप लगे थे कि उन्होंने अपने पद का दुरूपयोग किया है ऐसे में जबकि पूरु मंत्री सुन लिजून को रिश्वत लेने का आरूपी बनाया गया था कोड में एक लंबी सुनवाई चली और आखिरकार उन्हें पद का दुरूपयोग करने का दोशी प आरूपयोग